Hello my dear friends, BPSC aspirants, welcome to our channel I S P C possibly. I am Prem Kumar. देखिए इस वीडियो में हम लोग Patna Qalam, मौर्य कला और पाल कला तीनों जो Art & Culture का जो मेन है और Madhubani को भी आप लोग कर लीजिएगा, या हम लोग फर्स्ट टाइम बचे कराने का प्रयास करेंगे। तो इसको हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। सबसे इससे पहले आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा कटअप देख लीजिए। 69 BPSC PT exam हो चुका है, मेंस का एग्जाम दिसंबर में संभावित है 14 तारीख से। तो ये जो है आपका यूआर का 80 प्लस अगर मार्क्स आ रहा है अभी का आंसर की दो जो डिलीट हो चुका है क्वेश्चन उसके बाद, तो आप लोग मेंस का तैयारी करिए। और अभी फाइनल आंसर की आएगा ही, लेकिन मेंस का तैयारी आपको अभी भी करना है। अगर 70वीं की तैयारी कर रहे हैं तो अभी भी मेंस का करिए, पीटी बाद में कर लीजिएगा। तो ये है क्योंकि अभी एक मतलब कि एग्जैक्ट टाइम है आपको मेंस का प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि मेरिट लिस्ट में यही आपको मतलब कि ले जाएगा या रैंक बनाएगा। देखिए 67 का इंटरव्यू चल रहा है, 20 तारीख को इसका ओवर होगा, उसके बाद जल्दी ही 2-3 दिन में इसका रिजल्ट आ जाएगा। और 68 का कॉपी चेक हो रहा है नवंबर के स्टार्टिंग में या अक्टूबर के लास्ट तक, इसका भी मेंस का रिजल्ट आने वाला है। तो इंटरव्यू के लिए हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, कुछ गाइडेंस सीरीज और कुछ करंट अफेयर टॉपिक्स, तो आपको आइडिया लगेगा। जो 68 वाले होंगे, ये 67 वाले तो दे ही रहेंगे, बहुत लोग देखें, 1000 के आसपास इंटरव्यू वाले लोग हमारे वीडियो को देख चुके हैं। और कुछ हम लोग और भी जैसे कि करंट अफेयर का वीडियो हम लोगों ने डाला है, आपको वो भी आप लोग देख सकते हैं। 70वीं का अगर प्री का तैयारी कर रहे हो तो उसका भी स्ट्रेटजी वीडियो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग आरटीआई का कॉपी, ये जो है आपको इस बार का 67वां का अनइवैल्यूएटेड कॉपी है, उससे भी हम लोग थोड़ा सा आपको दिखाएंगे। और यहाँ पे आपको जो Patna का Qalam है ये हम लोग अपने आरटीआई कॉपी से डिस्कस कर देंगे, बहुत अच्छा लिखा हुआ है। तो ये चीज़ है। और पहले आप क्वेश्चन देख लीजिए थोड़ा सा, 68 बीपीएससी से पैटर्न चेंज हुआ है। तो ये जो है शॉर्ट में आंसर लिखना रहता है, आप देख सकते हैं एट एट मार्क्स का है और यहाँ पे 7 मार्क्स का। तो आप देखिए 38 मार्क को आप डिवाइड करिए सात पचे पैंतीस, मतलब 1/5 या आठ चौका बत्तीस, 1/4 के आसपास है या 1/5। तो आप मान लीजिए उसको 5 पेज में लिखते थे तो इसको एक या डेढ़ पेज में, डेढ़ पेज में इसको लिख सकते हैं। एक पेज में लिख दीजिए या डेढ़ पेज में, सवा पेज तक, एक से डेढ़ के बीच में लिखना है, एक पेज भी ठीक ठाक है। अब देखिए इसमें किस तरह का क्वेश्चन आया था, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, ये यूपीएससी टाइप का है, इस तरह का बीपीएससी नहीं पूछता था। बिरसा मुंडा, ये तो उलगुलान फेमस है, ये लिख सकते हैं। इंडिगो रिवोल्ट भी थोड़ा सा हटके है। Patna Qalam ये तो ईजी है, ये पहले 38 नंबर में आता था, इसको 7 में कर दिया गया। और ये मतलब कि आपको केव्स के बारे में, ये भी 7 नंबर के बारे में, तो ये भी Art & Culture का है, ये यूपीएससी में ज़्यादा आता है। तो यहाँ पे इस बार यूपीएससी वाले लीड ले सकते हैं। कट ऑफ अगर का 68 का हम लोगों ने डाले हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं, 67 का भी डाला हुआ है। अब देखिए यहाँ पे जो ये बड़ा क्वेश्चन आया, तो इंटरनेशनल मूवमेंट को कौन फैक्टर है, इसको इमरजेंस कराया और इसमें किस तरह डायरेक्शन दिया गया। तो ये अगर मान लीजिए इसको आपको लिखने में इशू हो रहा है तो ये सीधा लिख दीजिए ना, कॉलोनियल टेक्निकल एजुकेशन बिहार में, जो अभी सिक्सटी सेवन्थ में भी आया था, तो ये चीज़ को आप लिख सकते हैं, ईजी है। और उसको एनालाइज भी करना था, इसमें 2-3 एस्पेक्ट है। और यहाँ पे टेम्पल का नॉर्थ इंडिया में आपको बताना था एनालाइज। अगर मान लीजिए ये नहीं पता है तो आप ये लिख दीजिए रविंद्रनाथ टैगोर, ये तो बीपीएससी का फेवरेट टॉपिक है ना, रविंद्रनाथ, गांधी जी, ये आपको एक दो और हैं, नेहरू जी, तो ये सारा चीज़ आपको कर लेना है। तो लॉन्ग में तो दिक्कत नहीं है, शॉर्ट में ही ये सब लिखना होगा आपको, इसलिए इसमें जैसे छोटा छोटा जो टॉपिक्स है उसको आप लोग करिएगा। और हम लोग फर्स्ट टाइम बचे तो हम लोग कराएंगे, लेकिन हम लोग इसमें जो आईआर वाला टॉपिक्स है इसके लिए अगर आप चाहिएगा तो यहाँ पे प्रेमो वर्ल्ड सिविल चैनल है मेरा सेकेंडरी यूपीएससी के लिए ज़्यादा डेडिकेटेड है। बस वहाँ पे आईआर का जो भी देश अपने इंडिया का किसी other country China, Pakistan, Afghanistan जो भी देखना चाहते हैं उसको बेसिक्स में पूरा कराया गया है, आप लोग देख सकते हैं। उसमें क्या है कि मतलब कि सारा चीज़ आपको पता चल जाएगा, बस करंट का कुछ लेटेस्ट अगर चीज़ घटेगी उसको ऐड कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। और ये चीज़ है। और आपको इस पर भी हम लोग करंट अफेयर डाले हैं, जो इंटरव्यू के लिए डाले तो उसमें पूरा मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको जी ट्वेंटी हो गया, आपको अभी आदित्य एल वन, चंद्रयान जितना भी है वो हम लोग डाले हैं करंट अफेयर, देख सकते हैं वीडियो आप लोग वो वाला टॉपिक्स। तो ये चीज़ है। तो आईआर का थोड़ा सा ये जैसे क्वेश्चन आया है इस बार थोड़ा सा स्पेसिफिक करके गोल नंबर सिक्स एसडीजी का यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड या जो भी, तो इस तरह से आपको तैयार करना पड़ेगा छोटा छोटा टॉपिक्स में, तो अपने तरफ से करिएगा। तो अगर टाइम बचा तो हम लोग कराने का प्रयास करेंगे। I S P C possibly को सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। It's my humble video को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। देखिए आप इन लोग के सपोर्ट से ये चैनल हम लोग चला पाते हैं। जी ट्वेंटी वगैरह तो हम लोग कराए भी थे, इस बार भी करा दिए हैं, तो ये सब आप लोग देख सकते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन गेस करना थोड़ा सा ठीक है, ये आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये वाला जो क्वेश्चन था यूजीसी के बारे में था, ये भी बहुत ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में फेमस था, तो ये देख सकते हैं आप लोग। और ये वाला अगर मान लीजिए नहीं लिख पाते हैं कोई बात नहीं, आप लोग जी ट्वेंटी लिख लीजिए। सॉरी, ये अगर लिख लेते हैं तो ये लिखने का ज़रूरत नहीं है। या वाइस प्रेसिडेंट का क्रिटिसिज्म तो आप लोग लिख ही सकते हैं। बेसिक स्ट्रक्चर ये भी न्यूज़ में चला था, जी ट्वेंटी लिख सकते हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट के लिए ज़्यादा आप प्रिपेयर करिए, वो एक एक पेज डेढ़ डेढ़ पेज का नोट्स बना लीजिएगा। मेरे तरफ से ये स्ट्रेटजी आप लोग के लिए रहेगा sixty nine B P S C mains वाले कैंडिडेट के लिए, या सत्तरवीं मेंस भी दे रहे हैं। तो ये हम लोगों ने क्वेश्चन देख लिया। अब आपको क्या करना है वो मैं बता देता हूँ। Art & Culture के लिए करंट का हम लोग डालिए है और पी वाई क्यू बनाइएगा आप स्टेटिक्स का क्वेश्चन, तो आपका काम हो जाएगा। तो आर्टिक कॉपी भी आप लोग देख सकते हैं। तो ये आपका जी एस वन का कंप्लीट होगा, जी एस टू का कभी और टाइम बचता है तो हम लोग कराएंगे। एस ए का भी अगर लिखिए ऐसे जितना भी हो सके बिहार से रिलेटेड और जो भी है, और यूपीएससी का भी कुछ ले लीजिए, टॉपर्स का कॉपी या कोचिंग का कंपेलेशन मिल जाए उसे करने का प्रयास करिए। तो इससे हो जाएगा ऑप्शनल। तो अब एमसीक्यू हो गया। अगर किसी का ऑप्शनल एंथ्रो हो तो कमेंट में बताइएगा, हम लोग एंथ्रो से रिलेटेड कुछ मतलब करने का प्रयास करने वाले हैं। तो क्योंकि मैं भी अपना सिविल इंजीनियरिंग से एंथ्रो का कुछ लेने का सोच रहा हूँ, तो इस पर किया जाएगा अगर आपके पास बचेगा तो अलग सा इस पर। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। ये आपको अनइवैल्यूएटेड कॉपी है, इसको भी हम लोग आपको थोड़ा सा शेयर करेंगे, इस बार का है सड़सठ का है। और ये सिक्सटी सिक्स का टेक कॉपी हम लोग ये Patna Qalam को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और ये Madhubani वाला हम लोग इसमें नहीं करा रहे हैं, आप लोग जरूर करिएगा। इस लॉन्ग में नहीं पूछता है, लेकिन आप लोग को तैयार करना है इसको, अगर टाइम बचा तो हम लोग करा देंगे, ठीक है। अभी तो I think नहीं पूछा है, शॉर्ट में आ सकता है। आप शॉर्ट में देख रहे हैं ना क्वेश्चन इस तरह का पूछा जा रहा है, इंडिगो Patna Qalam, तो पूछा जा सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलिए Patna Kalam के बारे में अगर आए तो आप पहले इंट्रो लिख दीजिए कि एक बिहार का जो आर्ट पेंटिंग का बेस्ट रूप है, off shoot of Mughal painting बोला जाता है। मुगल पेंटिंग का इस पर बहुत प्रभाव था, इसलिए इसको कंपनी पेंटिंग भी बोला जाता है, ठीक है। अब उसके बाद देखिएगा तो यहाँ पे जहांगीर का जो रीजन था उस समय बहुत ज़्यादा मतलब कि गोल्डन एज था, लेकिन औरंगजेब जब आया ना तो उसके काल में <clears throat> पेंटिंग को फॉरवर्ड मना कर दिया गया, म्यूजिक को बैन कर दिया गया। तो लोग क्या है कि बहुत सारे आर्टिसन जो है लोग वो पेंटर लोग माइग्रेट करे कहाँ पे, मुर्शिदाबाद पटना के साइड में। तो जो पटना जो आए ना वहीं यहाँ पे एक बैंड जो पटना आया वो आपको स्टार्ट किया एक डिफरेंट स्टाइल ऑफ पेंटिंग। तो इसी पेंटिंग को आप लोग मुगल सॉरी Patna Kalam पेंटिंग बोलते हैं। ये मैप आप लोग दिखा सकते हैं थोड़ा सा आरा और पटना का, तो इससे आपका चीज़ हो जाएगा। इस तरह से भी फ्लो चार्ट वगैरह बनाकर दिखा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका इंट्रो हो गया, मैप हो गया। इसमें अगर चाहिएगा तो कुछ पे, पेंटर का नाम आप लिख सकते हैं, जैसे कि झुमक लाल है, फकीर चंद है, महादेव लाल है। और उसके बाद फीचर के बारे में आइएगा तो थीम क्या था, तो उनका थीम था जैसे कि डेली लाइफ, जनरल जो लाइफ उसको वो लोग प्रदर्शित करते थे। कोर्ट सीन राजा के दरबार को ज़्यादा नहीं दिखाते थे, जैसे कोई लेडी पानी भर रही है उसको दिखा दिए पेंटिंग में, कोई धोबी कपड़ा धो रहा है, कोई बार्बर बना रहा है, कोई जादूगर है, कोई बाजार लग रहा है हाट बाजार, उसको भी दिखाया गया मार्केट वगैरह को। अब देखिए ये स्पेसिफाई किया गया, जैसे थीम है, कलर है, इसमें मुझको तेईस मार्क्स आई थिंक मिला था, तो अड़तीस में तेईस मार्क्स गुड इसको। तो आप लोग भी इस तरह से देख सकते हैं, इसलिए मैं आर टी से ही करा रहा हूँ। ये एग्जाम टाइम में भी लिखा हुआ है इतना अच्छा से, तो ये आपको याद ही करना पड़ेगा, तो आपको भी कॉन्फिडेंस बनेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि नोट्स है और ये कर दिया हूँ, नहीं, तो ये आपको नोट्स में मैं दिखाऊंगा आगे चल के। शॉर्ट में हम लोग एक जो पाल कला है या आपको क्या बोलते हैं उसको, मौर्य कला, उसको शॉर्ट में भी हम लोग एक बना दिए हैं आपको फ्लो चार्ट से, उसको भी रिवाइज मतलब कि एट ए टाइम बहुत अच्छा होगा, आप लोग उस तरह से बना सकते हैं। देखिए ये तो आंसर राइटिंग टाइप है, आपको आंसर राइटिंग अच्छे से करना होगा तभी जाकर सिलेक्शन होगा, बहुत ही पैटर्न चेंज होते जा रहा है। देखिए नेचुरल कलर्स जैसे yellow colour, white colour, red, black, blue, ये सब यूज होता था, और ये पेड़ से, फ्लावर से और रॉक से ये पेड़ कलर को निकालते थे। ब्रश में देखिए ये लोग जो गिलहरी है या उनके फर से उसके या कुछ और एनिमल के फर से जो है बनाते थे। टेक्निक में क्या यूज होता था, तो ये कजली स्याही टेक्निक बोला जाता है, इसको याद रखिएगा आप लोग, कजली से ये जरूर लिखिएगा आप लोग। पेंसिल से ये डायरेक्टली, मैंने पेंसिल से ये लोग नहीं बनाते थे, डायरेक्ट फिगर को बनाते थे, कॉन्टूर नहीं बनाते थे, ठीक है। जैसे कि एक होता है ना कि इस तरह से आप पहले एक साइडेड एरिया कुछ बना लिए फिर उस पर से कलम चलाने, ये डायरेक्ट फिगर बनाते थे, तो इनका ये खासियत था। और इनका कुछ फीचर देखिएगा तो बैकग्राउंड या फोरग्राउंड में क्या लगते थे, तो ये व्हाइट कलर का रखते थे। इस तरह का एक फिगर भी आपको चाहिएगा कपड़ा धोते हुए बना सकते हैं अगर टाइम अच्छा तो, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। मटेरियल तो ये माइका, आइवरी, ये जैसे कि हाथी का दांत पे बना देते थे, चित्र ग्लास पे बनाते थे। तो ये इन्फ्लुएंस किसका किसका था, तो मैंने बताया मुगल का था, पहाड़ी पेंटिंग जो राजस्थान का वहाँ से भी था, यूरोपिया का भी जो यूरोपियन है अंग्रेज अंग्रेज ये इन सब का भी इस पर थोड़ा सा मिक्सचर देखने को मिलता है, कंपनी पेंटिंग का भी मिक्सचर बोला जाता है। यूनिकनेस क्या क्या था, तो देखिए सिंपल था, लूसिड था, प्रोपोर्शनेट बनाते थे। जैसे मान लीजिए ये दस फीट का कोई फिगर है तो उसको एक फीट में बनाएंगे, और उसका मान लीजिए यहाँ से फाइव फीट पे कुछ और फिगर है तो उसको ये आधा में बना देंगे, उसको मतलब प्रोपोर्शन बनाते थे। ये जो है ड्रॉन डेवलपमेंट सॉलिड शेडिंग बनाते थे, मतलब कि एक शेडिंग वाला फिगर आप लोग देखते होंगे, तो वो सॉलिड शेड करते थे, इसमें रिप्रेजेंटेशन अच्छा रहता था। तो इस तरह से आप चीज़ों को बनाइएगा। और इसमें और आपको मैं बता दूँ थोड़ा सा फेशियल एक्सप्रेशन ये लोग कैसे करते थे, तो नोज को पॉइंटेड करते थे, हेवी आईब्रो रखते थे, और यहाँ पे लीन और ज्ञान फेस को भी बनाते थे, ठीक है, मूछें वगैरह बड़ा बनाते थे, फाइनेस्ट फिनिशिंग टच वो अच्छा से देते थे इसमें, तो ये सारा चीज़ है। अब यहाँ पे कंक्लूजन में आप लोग लिख सकते हैं कि पेंटिंग जो है Patna Qalam का पटना म्यूजियम में भी रखा गया, नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में भी रखा गया। फेमस पेंटिंग क्या क्या है, तो जैसे ये मैंने आर एस टी बी से बनाया था, बेगम की शराब को ये बुक में आपको नहीं मिलेगा, ये यमुना प्रसाद जी को, रागिनी बाई महादेव लाल, ये विराहनी बाई महादेव लाल। तो इस तरह से कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी आप लोग ऐड कर दीजिएगा। और एक सौ बहत्तर पेंटिंग को पब्लिश किया गया था Patna Qalam बिहार की विरासत करके एक ये हुआ था उसमें। दिस पेंटिंग को इसका रिवलेंस आज भी हम Madhubani Painting पर भी देखा जाता है। Sorry now this painting lost its relevance, जैसे कि Madhubani Painting को इतना बढ़ावा दिया जा रहा है, आपको ट्रेन के ये सब पे भी मिल जाएगा, लेकिन इसका घट रहा है, तो इसको गवर्नमेंट को इसको रिवाइव, रिविजन, रिगनाइट और री एनर्जाइज करने की जरूरत है। और ये देखिए ट्रेन पे बनाने की जरूरत है, जैसे मधुबनी है, गंगा के रिवर फ्रंट पे भी आई थिंक बनाया जाए तो ये इसको रिकॉग्निशन अच्छा से मिल पाएगा। तो यही है, तो इसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी थ्री मार्क्स तो ये है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Mauryan Art का ये है, आप लोग की Mauryan Art का कैसे यहाँ पे लिखा गया है, ये इम्पोर्ट इंट्रो आप लोग पढ़ सकते हैं। ये इस तरह का फ्लो चार्ट बना सकते हैं कि कोर्ट आर्ट है, फोक आर्ट है, इस तरह से। फिर इसमें पैलेस है, पिलर है, स्तूपा है, केव है, पोट्री है और ये इसका तो इसी को फिर एक्सप्लेन कर देना है, जैसे कोर्ट आर्ट में क्या है ये पढ़ लीजिएगा। हम लोग अब शॉर्ट नोट्स आपको डिस्क्राइब कर देते हैं। पिलर का फिगर बना सकते हैं आप लोग, देखिए धम्मा वम्मा, ये इसका भी फिगर आप लोग बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये छतरी वगैरह होता है आर्मी का तोरण, ये सब। फिर इसमें फोक आर्ट में ये केव का फिगर नहीं भी बनाएगा तो काम चल जाएगा। ये हम लोग थोड़ा ज़्यादा ही पोट्री के बारे में लिखकर आप लोग मगर बुद्धिज्म से रिलेटेड करके पूछता है, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा पॉज करके और इसको कंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग ये देख लेते हैं, फिर पाला देख लेंगे, मधुबनी भी किसी में कर लेंगे, या आप लोग मधुबनी जरूर करिएगा। कमेंट बताइए कौन कौन नहीं किए हैं या करने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आप लोग के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, all the best. And current affair का वीडियो प्रेमो वर्ल्ड चैनल पर देख लीजिएगा, या इस चैनल पर जो डाला गया उसको भी देख सकते हैं, I R का प्रेमो वर्ल्ड पे। Thanks for watching.
Hello my dear friends, welcome to our channel. I am Prem Kumar and in this video we are going to discuss about Mauryan Art. तो इसमें सुपर फास्ट डिवीजन के हम लोग पर्पस से ये चीज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये Mauryan Art का मैंने यहाँ पे एक फ्लो चार्ट बनाया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कोर्ट आर्ट, फोल्क आर्ट और जो भी यहाँ पे पैलेस क्या था, यहाँ पे देखिए और ये स्तूपा क्या था, पिलर क्या था, और फोक आर्ट में केव क्या था, पोट्री क्या था, स्कल्पचर क्या था। ये हम लोग माइंड मैप के थ्रू कर रहे हैं। और रॉक कट आर्किटेक्चर ये दोनों कोर्ट आर्ट और फोक आर्ट दोनों में ये ब्रिज के रूप में आता है। और ये सब के बारे में टॉपिक्स और किस तरह का फिगर बनाना है वो आप यहाँ पे देखिएगा अपने से बनाने का। ये मेरा फिगर थोड़ा सा उतना अच्छा नहीं है इसमें, तो ये मैंने अपना नोट्स इसलिए शेयर नहीं किया है क्योंकि मान लीजिए कोई लोग हिंदी में है कोई इंग्लिश में है, तो यहाँ पे ओवरऑल हम लोग बाइलिंगुअल करेंगे और टॉपिक्स को आप लोग समझने पे फोकस देना है, कंटेंट को रिकॉल करने पे। और सभी लोग के पास नोट्स किसी ना किसी कोचिंग या अपना नोट्स तो होगा ही, तो वहाँ से आप लोग करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। तो अभी तक नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा and it's my humble request video को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। तो देखिए Mauryan Art के बारे में अगर आप देखना चाहें तो इसका इंपॉर्टेंस अगर देखना चाहें तो हमारे देश का जो नेशनल एम्बलम है, राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह, वो आपको अशोक स्तंभ से लिया गया है। तो यही वाला चीज़ है, ये इसी से लिया गया है। तो इसी के इम्पोर्टेंस आप लोग समझ सकते हैं Mauryan Art के बारे में कि कितना ये इम्पोर्टेंट हमारे देश के लिए। और आर्ट का जहाँ तक बात रहा, ये कला क्या होता है, तो एक फॉर्म है ऑफ एक्सप्रेशन, मतलब अपने आप को ये एक्सप्रेस करने का, बताने का, ये वे ऑफ लाइफ है। देखिए, और आर्किटेक्चर का तो अलग हो गया, डिजाइन और कंस्ट्रक्शन होता है किसी भी बिल्डिंग का, किसी भी स्ट्रक्चर का, तो वो सब हो गया। और एक क्वेश्चन इसमें आता है मौर्य कला का फीचर्स लिखिए, और एक मौर्य कला का बुद्धिज्म से रिलेट करके ये पूछता है कि क्या रिलेशन है, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। और मौर्य कला आपको फोर्थ से सेकेंड बीसीई के काल में माना जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये केवल जो मौर्य कला है केवल ये बिहार में ही नहीं, पूरे भारतवर्ष को तो लेते ही हैं। और जो भी इंडियन सब कंटिनेंट था उस समय, मतलब कि इंडिया का राज्य जैसे ईरान तक था और अफगानिस्तान तक था, पाकिस्तान तक था, तो सभी तक यह Mauryan Art था दोस्तों। तो ये सब इंट्रो में आप लोग लिखिएगा। और यह पीरियड जो है एक इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन फेज है आर्ट एंड आर्किटेक्चर का, जिसमें पहले वुड का नक्काशी होता था, ये काम होता था, इसके बाद ये स्टोन में कन्वर्ट हुए। तो ये चीज़ आप लोग एकदम लैंडमार्क पॉइंट याद रखना है कि लकड़ी वाले से हम लोग ये पत्थर वाले में आ गए, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। और ये जो है इसको डिवाइड किया जा सकता है आर्किटेक्चर, स्कल्पचर और क्वाइंस, पेंटिंग्स एक्सेट्रा में। तो ये तो अलग क्लासिफिकेशन होगा, मेनली क्लासिफिकेशन होता है। ये आपको court art and folk art, दो आर्ट में ये दो कला में विभाजित होता है, एक दरबारी कला और एक ये पॉपुलर कला या जो भी उसको बोलिए लोक कला। तो देखिए कोर्ट आर्ट का मतलब हुआ कि जो राजा के लोग, जो राजा के दरबार के थ्रू ये कंस्ट्रक्शन जो किया जाएगा, तो इससे महल बनवा दिए, ये अशोका, चंद्रगुप्त मौर्य, तो ये चीज़ें हुआ। पिलर बनवा दिए, अपना संदेश लिखवाएं, अपना जो भी बात जनता से करना चाहते थे उस पर ये लिखवा दिए, तो ये चीज़ हुआ। स्तूप बनवाएं, ये आप लोग देखे होंगे स्तूप, तो इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो ये पिलर्स, पिलर्स को तो आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा, ये हम लोगों ने शायद दिखाया था क्या इस पर, ये वाला पिलर्स है। तो सबसे देखिए ये ऊपर में ये जो होता है ये एनिमल कैप, एनिमल पार्ट होता है जिसपे कि शेर रहता है, आप लोग को देखे ही होंगे। और उसके जस्ट नीचे एक कैपिटल होता है, ये वाला जो कमल का जो टाइप का दिखता है, ये होता है। ये लोटस और बेल शेप बोलते हैं ये इसको। और ये जस्ट ये कैपिटल और एनिमल के बीच में ये बकस होता है, ये बकस उसके ऊपर ये शायद ये सिचुएटेड होता है। तो ये सर्कुलर या रेक्टेंगुलर कुछ भी हो सकता है, ये वृत्ताकार या चतुर्भुजाकार जो भी बोलिए। और ये जो है यही तो मेन है आपका, यही वाला। तो इसको फिगर ड्रॉ करने का प्रयास करिएगा, जितना भी एक रफ डायग्राम भी बना दीजिएगा तो एग्जाम में काम चल जाएगा, टाइम तो रहता नहीं एग्जाम में। ये मोनोलिथिक बेस होता है, मतलब एक ही पत्थर से पूरा काट के बनाया जाता है, ये वाला चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो आप लोग इसका नोट्स आप लोग अपना खुद भी पढ़ सकते हैं और यहाँ पे सुनकर आप लोग रिकॉल करने का प्रयास करिए क्या क्या पॉइंट याद आ रहा है। तो ये चीज़ देखिए। और यहाँ पे आगे हम लोग देखते हैं ये फोक आर्ट, ये लोक कला में आप देखिएगा तो ये केव्स मतलब कि कुछ गुफा बना, कुछ पोट्री, तो ये हम लोग देखेंगे, कुछ मृदभांड और ये स्कल्पचर, कुछ मूर्ति कला। तो देखिए पैलेसेस में आ जाते हैं हम लोग। तो पैलेसेस में क्या क्या चीज़ें हैं तो आप लोग को ये पता होना चाहिए कि मौर्यन आर्किटेक्चर का सबसे ये मैग्निफिशियंट और शानदार ये बोला जाता है स्ट्रक्चर। और चंद्रगुप्ता का इसमें मेन रोल है और अशोका का मेन रोल है ये पैलेसेस बनवाने में, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। देखिए पहले लकड़ी का महल बनता था, आई थिंक आप लोग जानते होंगे कि ये जो आपके चंद्रगुप्ता मौर्य थे उनके जो दरबार था वो आपको देखने को मिलता है लकड़ी का। तो ये उसमें एक कुम्हार का पैलेस आपको पता होगा जिसमें चौरासी पिलर्स आता है कुम्हार, तो ये पटना में ही है ये चौरासी पिलर्स का। तो इसको जो है आपको मतलब कि कॉपी माना जाता है, जो कि हज़ार पिलर का पैलेस था पर्शियन किंग डेरियस वन का, तो उसको माना जाता है। और इसमें अशोका जो है तीन स्टोरी पैलेस बनवाए थे कुम्हार में, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे फाहियान भी आया था और उसको गॉड गिफ्टेड चीज़ भी बोल के गया था, तो ये सब चीज़ को ध्यान रखना है आपको। और यहाँ पे देखिए चंद्रगुप्त का महल मैंने बता दिया लकड़ी का बना था। और Ashoka build palace with stone at in Pataliputra, तो पाटलिपुत्रा में वो आपको पत्थर का ये बनवाए थे महल, इस चीज़ को याद रखना है। और यहाँ पे देखिए वो जो भी अशोक महल बनवाया ना वो बहुत मासिव पिलर होता था, बहुत मतलब कि ज़्यादा संख्या में बनवाए थे, बोला जाता है चौरासी हज़ार तक, बट ये अतिशयोक्ति लगता है। तो इस चीज़ को आप लोग मेंशन डायरेक्ट नंबर भी नहीं कर सकते हैं, कहा जा सकता है, इट कैन बी सेट करके लिख सकते हैं। देखिए मेगास्थनीज और फाहियान दोनों डिस्क्राइब किए हैं ये जो भी महल बना था इसके ब्यूटी को। तो यहाँ पे फाहियान, मेगास्थनीज, ये पॉइंट आपको याद रखना है, चंद्रगुप्ता, अशोका और ये लकड़ी का महल और जो भी ये हज ये क्या बोलते हैं कुम्हार का पैलेस जो भी आपको चौरासी पिलर्स का था, ये हज़ार पिलर का कॉपी डेरियस वन का माना जाता है। तो ये सब चीज़ें आप लोग देख सकते हैं इसमें। और माना जाता है कि जो आर्किमिडीयड है, आर्किमिडीड, तो उनका भी इन्फ्लुएंस ये आपको देखा जाता है इनके पिलर में। तो ये सारे पॉइंट आप लोगों को पैलेसेस में लिखना है। तो ये महल का आप चित्र मत बनाने लग जाइएगा, तो यहाँ पे टाइम वेस्ट होगा। देखिए स्तूपा का जहाँ तक बात है तो ये स्तूपा आपको यही चीज़ है कि आपको देखने को मिलेगा। तो ये वाला पॉइंट यही है स्तूपा। देखिए सबसे टॉप में जो दिख रहा है ना आपको, ये छतरी है। छतरी देखिए छाता कहाँ लगाते हैं सबसे टॉप पे, तो ये छाता का साइज ये शेप का भी दिख रहा होगा और इसको एस टी भी बोला जाता है। तो इस चीज़ को याद नहीं भी रखेगा कोई बात नहीं है। और इस जो जिस चीज़ के ऊपर छतरी रहता है उसको हर्मिका बोला जाता है, ठीक। और ये जो अंडा का शेप दिख रहा है इसको अंडा बोला जाता है, अंडा ही नाम है। और यहाँ पे स्टेयर वेयर, ये स्टेयर वेज है, ये क्या बोलते हैं सीढ़ी और अपर वॉकवे, इधर से आप लोग टहल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए तोरण, तोरण किसको बोलते हैं, जो गेट लगा रहता है ना ये साइड साइड से, उसको तोरण बोलते हैं। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है। ये वाला और क्लैरिटी से आप देख सकते हैं, इसमें प्रदक्षिणा पथ भी रहता है। यहाँ देखिए ये घूमने के लिए है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये वेदिका है ये सब। और यहाँ पे तोरण जो गेट है, मान लीजिए आप इधर से एंट्री करना चाहते हैं तो तोरण के थ्रू एंट्री कर सकते हैं। और छतरी मैंने बता दिया ऊपर, हर्मिका बता दिया, अंडा का सबका ये रहता है। तो ये सारा पॉइंट और हम लोगों ने ये कवर कर लिया पिलर। तो ये पिलर हम लोग का ऑलमोस्ट कवर है, हम लोग देख लेते हैं। और स्तूपा में थोड़ा सा कुछ और पढ़ लेते हैं। देखिए अशोका जो है आपको ग्रेट पैटर्न माना जाते हैं बुद्धिज्म के, मतलब बुद्धिज्म आप लोगों को पता ही है, बौद्ध धर्म ये कहाँ कहाँ तक ये पूरे विश्व में फैलाए थे। कलिंगा वार के बाद ये कन्वर्ट हो गए थे, आपको ये बुद्धिज्म को अपना लिए थे। तो इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान रखना है। चौरासी हज़ार मैंने पिलर बोला बनवाए थे इन्होंने, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ये स्तूपा को बनवाए थे। और देखिए सांची भरहुत, ये चीज़ याद रखिए, सांची भरहुत, तक्षशिला, अमरावती और ताम्रलिप्ति। अमरावती, ताम्रलिप्ति, तक्षशिला, भरहुत और सांची, ये सब आपको याद रखना है। सांची वाला जो है वो आपको साठ फीट के आसपास देखने को मिलता है, ये आपको स्तूप और डायमीटर में। और ये देख सकते हैं हाफ डोम स्ट्रक्चर है, ये ऊपर से जो हाफ डोम दिख रहा है आपको। ये वुडन फेंसिंग भी लगा रहता था, ये लकड़ी का, ये साइड साइड से, और तोरण भी बना रहता था जिसपे कि जातक स्टोरी भी लिखा रहता था, इस पे कहानियाँ लिखा रहता था, ये बुद्ध से रिलेटेड, बहुत गौतम बुद्ध। तो ये सब चीज़ याद रखना है। और जो भी ये स्तूपा बना था वो सब ब्रिक्स का बनाता था, ईंट का, और रेलिंग जो है आपको लकड़ी का मैंने बता दिया। तो ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पे लिखना है ये स्तूपा वाले में। और हम लोग नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, ये आपको पिलर्स, तो पिलर्स में मैंने बताया इस तरह का आपको डायग्राम बनाना है और आपको ऊपर ही ये आपको बना देना है, क्या बोलते हैं इसको, और इसके ऊपर आपको यानी एक एबैकस रहेगा, उसके ऊपर कैपिटल रहेगा। तो ये कैपिटल, एबैकस और फिर कैपिटल, यहाँ पे देखिए कैपिटल, ये आपको एनिमल, कैपिटल, फिर एबैकस, एबैकस बीच में रहता है फ्रेंड्स, इसको ध्यान में रखना है। तो देखिए ये वाला, ये एनिमल, ये एबैकस और ये कैपिटल, तो यहाँ तक कैपिटल हो गया। उसके बाद नीचे वाला मोनोलिथिक बेस, तो इस चीज़ को बनाइएगा और यहाँ पे थोड़ा सा इस तरह का फिगर बनाने का प्रयास करिएगा, ये आप ऐसे करके बनाने का प्रयास करिएगा। मेरा फिगर उतना अच्छा है नहीं, तो ये आप लोग अपने से ज़्यादा अच्छा बनाने का प्रयास करिएगा। बस डायग्राम खींच दीजिएगा, टीचर समझ जाएगा कि ये इसको आइडिया है और थोड़ा सा प्रेजेंटेशन अच्छा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे पिलर्स का हम लोगों ने बात करना है तो कर लिया, ये सब लोटस वोटस देख लिया, थोड़ा सा इसका ये देख लेते हैं बेसिक्स में। Pillars are the symbol of state, तो उसको एक चिन्ह माना जाता है उस राज्य का, जिसपे कि अपना जो भी युद्ध का जो विजय होता था, विक्ट्रीज होता था, वो छपवाते थे। और अशोका तो बौद्ध धर्म का धम्म ये अपना प्रचार उस पर लिखवाते थे, तो इस धम्म पॉलिसी को अपनाने के लिए भी ये चीज़ था, तो इसको ध्यान रखना है। जो भी वुडन पिलर्स था, मतलब कि जो लकड़ी का पिलर बना, वो आपको पैलेसेस में, ये राजा के पैलेस में भी देखने को मिलता है। मैंने बताया आपको ये चीज़ वो वुडन का जो था चंद्रगुप्त मौर्य का महल। Stone pillars erected throughout the empire, पूरे अपने साम्राज्य में ये फैला दिए थे ये बहुत मतलब कि मौर्य के काल में। और यहाँ पे देखिए large number of pillars were erected by king Ashoka during his tenure. Sorry for disturbance, तो ये थोड़ा सा आप लोग ये मैनेज करिएगा, ये पॉइंट हो गया। और यहाँ पे पॉटरी के बारे में देखना चाहिएगा फ्रेंड्स, तो देखिए आप पॉटरीज के बारे में देखिएगा तो क्या क्या पॉइंट है। पॉपुलर आर्ट और इसमें आइएगा तो ये लोक कला वाले में, फोक आर्ट में, तो आप देखिएगा कि पोट्री में ब्लैक पेंटेड और लस्चरियस फिनिश देखने को मिलता था, मतलब कि अच्छा से मतलब कि पूरा लस्चर होता था, चमक होता था, उसको फिनिश किया जाता था। और ब्लैक कलर का ज़्यादा ज़्यादा देखने को मिला है। N B F D P W आप लोग सुने होंगे, नॉर्थर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, ये आपको मिल देखने को भी मिला था ये सब चीज़। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पेंटेड ग्रे वेयर भी मिला था, पी जी डब्ल्यू, इसको भी आप लोग मेंशन कर सकते हैं पोट्री वाले में। और स्कल्पचर वाले में आप देख सकते हैं रॉक कट धौली एलिफेंट, ये उड़ीसा में मिला था, रॉक कट ये धौली वाला ये उड़ीसा में, और ये एलिफेंट का यहाँ पे मिला था ये स्कल्पचर। तो स्कल्पचर का मतलब होता है मूर्ति कला, किसी भी चीज़ को ये एक कला के रूप में, यक्ष यक्षिणी का आप लोग ये नाम सुने होंगे, प्री में भी पढ़ते हैं। और फोक जो भी देवी देवता थे उनका मिला है बहुत जगह। यक्षी का फिगर बहुत ये दीदारगंज में मिला है दोस्तों, पटना में, तो ये पॉइंट आप लोग मेंशन करिएगा। टेराकोटा का फिगराइन भी बहुत ज़्यादा मिला है, तो इस चीज़ को यहाँ पे स्कल्पचर में डाल सकते हैं, टेराकोटा फिगराइंस। और यहाँ पे यक्ष यक्षिणी का और यह दीदारगंज में मिला था, और जो भी कुछ देवी देवता का भी मिला था। और रॉक कट धौली धौली एलिफेंट भी देखने को मिला है उड़ीसा में। तो ये देखिए केवल बिहार का एग्जाम्पल नहीं, कुछ अलग स्टेट का भी दीजिएगा। और आपको अशोका का पिलर बहुत जगह अफगानिस्तान तक ये देखने को मिलता है इसका एक्सटेंशन। तो देखिए केव्स के बारे में अब हम लोग आते हैं, जो गुफा होता था उसमें चैत्य बिहार, तो इस टाइप का चीज़ है। तो बराबर का हिल्स तो था गया और बिहार में, ये अशोका के द्वारा बनाया गया था। लोमस ऋषि सुदामा, ये कर्ण चौपार, ये सब जो है नागार्जुन, ये दशरथ के द्वारा बनाया गया था। तो आजीविका सेक्शन के लिए जो संप्रदाय था उसके लिए भी ये चीज़ बहुत जगह बनाने के मतलब कि देखने को मिला है। तो आप लोग ये चीज़ दे दीजिएगा, ये अशोका वाला बराबर के और नागार्जुना का ये आपको ये दशरथ का, दशरथ के द्वारा बनाया गया। और उस पर भी कार्विंग किया जाता था दोस्तों, ये फ्रॉम रॉक्स, ये जो भी चट्टान होता था उस पर, ये from monks to live in, उसके अंदर में जाकर ये मॉन्क्स बौद्ध भिक्षु रहा करते थे। दो टाइप का होता था, एक होता था चैत, एक होता था बिहार। तो चैत और बिहार दोनों अलग-अलग ये चीज़ है, कंसेप्ट आई थिंक आप लोग जानते होंगे। तो देखिए बिहार के नाम से क्या आपको कंसेप्ट में आ रहा है, तो एक तरह का बिहार करिए उसमें रहिए, तो आप लिविंग क्वार्टर के रूप में जैन और बुद्धिस्ट जो भी भिक्षु रहते थे मॉन्क, उसको ये यूज करते थे। और चैत का मतलब होता है पूजा, तो इसमें ये पूजा घर के रूप में यूज करते थे ये पूजा करने के लिए। और हाली पॉलिश फिनिश और डेकोरेटेड भी देखने को कहीं कहीं पे मिला है ये केव, तो इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। और अब इतना पॉइंट के बाद अगर कंक्लूजन देना चाहिए तो जिस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा अगर बुद्धिज्म से रिलेटेड होगा तो कंक्लूजन में बुद्धिज्म से रिलेट करके ये कंक्लूजन लिखिएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।
और एक जनरल एवरग्रीन में बता दूं तो प्रोग्रेसिव और लिबरल और सेकुलर नेचर का ये, ये आर्ट फॉर्म देखने को मिला है इसमें। और कंट्रीब्यूशन जो है उसको रिकॉग्नाइज किया है क्यों, तो आपको पहले ही मैंने बताया था नेशनल एम्बलम और चक्र आपको नेशनल फ्लैग में देखने को मिलता है, तो, तो यहाँ से ही लिया गया था चक्र। तो ये सब चीज़ें आप लोग मेंशन करेंगे। एंड यहाँ पे देखिए आपको Mauryan Art हो गया, यहाँ पे हम लोग Pala Art भी करेंगे अगर आप लोग का सपोर्ट रहा तो, अदरवाइज आप लोग तो करें ही होंगे। इसी तरह के पैटर्न पे आप लोग चाहिएगा तो रिवीजन एक कर सकते हैं, ये Pala Art का भी कि एक बना लीजिएगा डायग्राम, ये स्कल्पचर आर्किटेक्चर पेंटिंग के क्या क्या टेराकोटा, फिर में क्या क्या चीज़ें रही हैं और कंक्लूजन। तो इस तरह से आपको ईजी पड़ेगा रिवीजन में। तो I think ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। और यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड के जो करंट अफेयर में पॉलिटी का टॉपिक्स है हम लोग ये डाल दिए हैं। और आप पे एक सुपर कंप्यूटर ये जी एस टू में ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक्स है, करंट अफेयर्स का ही है, इसको हम लोग डाल दिए हैं। और ऑर्गेनिक फार्मिंग इकोनॉमी का जो आपको टॉपिक्स है करंट अफेयर में ये डाल दिए हैं। तो देखिए हम लोग अपने चैनल पे सभी सब्जेक्ट्स का जो भी करंट अफेयर से रिलेटेड चीज़ें हैं, जैसे I R का मैराथन सेशन डाल दिया गया, आप लोग नहीं देखे हो तो जाकर देख लीजिएगा। इंडिया का सभी देश के साथ रिलेशन, ये नेबरहुड का, और जी ट्वेंटी जी जितना भी ऑर्गेनाइजेशन है उसका सब मैराथन डाला गया है। और आपको साइंस टेक का, करंट अफेयर्स का, न्यूज का एक अलग से डाल दिया गया, उसको देख सकते हैं। और जैसे कि कुछ पॉलिटी का हम लोगों ने आइडिया दे दिया कि इस तरह का करंट अफेयर्स आपको पढ़ लेना है, जैसे UCC, uniform civil code, anti defection और क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, ये सब आप लोग कवर करेंगे। और हमको और मेरे पास टाइम मिलेगा तो हम कराने का प्रयास करेंगे। और आप लोग जो भी स्टेटिक्स नोट्स या कहीं ना कहीं से आप लोग पढ़े होंगे बुक्स, किसी कोचिंग नोट्स है, उसको आप फॉलो करते रहिए, अपना नोट्स को रिवाइज करिए। हम लोग इसी पैटर्न में अगर आप लोग को सूट कर रहा हो तो ये कीवर्ड पॉइंट लेकर आएंगे रिवीजन के लिए, ताकि आप लोग का रिकॉल और, और अच्छे से सुपर फास्ट रिवीजन हो सके। तो इस तरह से हम लोग ये जी एस थ्री का ये आप लोग को इकोनॉमी का टॉपिक्स, ये ऑर्गेनिक फार्मिंग करा दिए हैं इस तरह से जो करंट में है, और सुपर कंप्यूटर ये साइंस टेक से, और बेसिक्स जो साइंस एंड टेक का होता है आप लोग करेंगे, इकोनॉमी का, इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर, वो सब आप लोग स्टेटिक नोट से करेंगे। पॉलिटी का फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल ड्यूटीज, जो भी ये जुडिशरी, गवर्नर, राज्यपाल सब आप लोग करेंगे स्टेटिक नोट से, और करंट का हम लोग करा ही दिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही करेंगे और स्टेटिक्स के लिए पी वाई क्यू लगाएंगे। And thanks for watching, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye. Stay tune with us and subscribe करिएगा चैनल को, एंड कोई भी डाउट हो तो कमेंट करिएगा। All the best. Hello my friends, welcome to our channel. I am Prem Kumar and in this video we are going to discuss about Pala Art. पाल कला के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ये डिस्कशन जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, तो ये किसी हिंदी वाले को चिंता करने की बात नहीं है। ये माइंड मैप के थ्रू हम लोग इसको रिवाइज करने का प्रयास करेंगे। इसमें एक्टिव रिकॉल पे फोकस होगा। यहाँ पे मैंने अपना नोट्स देने का प्रयास नहीं किया है, बस आपको की पॉइंट लिखा है और उसको यहाँ पे हम लोग पूरा एकदम फॉर्मुलेट करेंगे। और ये फास्ट रिवीजन का एक सीरीज है, उसमें आप लोग I think ये सब कवर कर लिए होंगे। लास्ट में बस हम लोग पॉइंट को कलेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं। And if you are new to my channel, please subscribe the channel and please like the video and ये शेयर करिएगा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। एंड यहाँ पे हम लोग देखिए ये पॉइंट लिखे हैं, बस इसी पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और चैनल पर जरूर विजिट करिएगा और सब टॉपिक्स आपके लिए डाला गया है, जिसमें I R का सभी मैराथन सेशन डाल दिया गया है, आपको देख सकते हैं।
उसमें पूरा जितना भी कंट्री के साथ रिलेशन है, इंडिया का नेबरहुड सब डाला गया, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका एक्सेट्रा। और जो भी जो भी ऑर्गेनाइजेशन है G twenty, Quad, I T U two, आपको सभी का एक वीडियो आपको मैराथन क्लब करके डाला गया, आप लोग जरूर जाकर वॉच कर लेंगे। और अड़सठवां बीपीएससी पीटी वाले यूटोरिया five thousand M C Q book का अगर चाहें तो सेट लगा सकते हैं, दस सेट का मैराथन डाला गया है। तो चलिए इतना के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें पाल कला में ये बुद्धिज्म से जोड़ के भी क्वेश्चन आता है और पाल कला के फीचर्स पे भी क्वेश्चन आता है। तो इसका क्रिटिसिज्म भी पूछा हुआ है, तो हम लोग एक एक पॉइंट इंट्रो कैसे लिखना, बॉडी क्या है, कि क्या क्या टाइप में ये होता है, क्या क्या फिगर कहीं पे दिखाना भी है कि नहीं दिखाना है, ये सब टाइप का चीज़ हम लोग देखेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंक्लूजन क्या होगा और क्रिटिसिज्म क्या होगा और कैसे बुद्धिज्म से रिलेटेड है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम देखेंगे। Let's start. तो देखिए पाल कला का जो इतिहास है चालू होता है आपको ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, जिसको त्रिपक्षीय संघर्ष आप लोग जानते होंगे। ये आपको पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट, ये पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट, गुर्जर प्रतिहार जिसको बोलते हैं, मैं जीपीआर ट्रिक से इसको याद रखा हूँ, तो इस तरह से आप लोग भी चाहें तो याद कर सकते हैं। गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट तीनों के बीच में जब त्रिपक्षीय संघर्ष हो रहा था तो भी बताइए कि पाल कला उस समय डेवलप हो रहा था, इतना ज़्यादा युद्ध में ये सम्मिलित होने के बाद भी, तो पाल कला का एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट माना जाएगा। तो और ये एक तरह से देखा जाए तो पाल कला जो कि पाल जो रूलर थे शासक, वो आपको बारहवीं, आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में, मेडिवल इंडिया बोल सकते हैं आप लोग, आठ से बारहवीं शताब्दी के बीच में ये शासन कर रहे थे। और आपको बंगाल वाले इलाका में, ये उड़ीसा साइड में, तो ये देख सकते हैं आप, ये इंडिया का अगर मैप दिखाना चाहें तो इधर वाला जो एरिया था ये बंगाल और जो भी उड़ीसा बिहार साइड का, तो यहाँ पे ये कर रहे थे रूलर ये शासन। गोपाल इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है और उनका बहुत योगदान रहा है, तो आगे भी हम, हम लोग और का भी देखेंगे। तो देखिए स्टार्ट करने से पहले ये आर्ट के बारे में जान लीजिए, आर्ट क्या है। तो एक तरह का ये आपको फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन है जो वे ऑफ लाइफ को ये आपको प्रदर्शित करता है। और अगर देखा जाए तो ये आर्ट ये कहा जाता है कि बेसिक आइडेंटिटी टू कल्चर है। तो कल्चर का बेसिक आइडेंटिटी आर्ट है, जैसे कि हम किस कल्चर संस्कृति से हैं वो हमारे कला से दिखेगा। तो कला में क्या क्या चीज़ें आती हैं तो आई थिंक आप लोग जानते होंगे। इसमें आप देखते हैं कि मूर्ति कला, ये स्कल्पचर जिसको बोला जाता है, आर्किटेक्चर स्थापत्य कला, पेंटिंग, ये आपको चित्रकला और टेराकोटा इसी के अंतर्गत आता है, ये स्कल्पचर वाला ही पार्ट है। तो यहाँ पे हम लोग ये आप लोग भी ऐसा चाहें तो ये एक छोटा सा ये मैप ये इस तरह का फ्लो चार्ट बना सकते हैं। और चलिए हम लोग आगे अब डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। तो ये यहाँ से इतिहास शुरू होता है वो त्रिपक्षीय संघर्ष से, और आगे ये सब चीज़ हम लोग ये डिस्कस करेंगे पॉइंट वाइज। तो देखिए अगर फिगर मैंने यहाँ दिया नहीं है, आप लोग फिगर बनाएंगे, मैं यहाँ पे थोड़ा सा हिंट्स दे दूंगा कि आपको बनाना कैसे है, तो उस तरह से आप लोग कर लेंगे। और ये ड्रोन टेक्नोलॉजी का वीडियो डाला जा चुका है, ये आप लोग जरूर जाकर देख लेंगे अगर नहीं देखे हो तो। और एक और टॉपिक्स हम लोगों ने कल डाला था, वो ये हम लोग विजन से भी देखेंगे कि ये आपको ड्रोन टेक्नोलॉजी में ये आपको क्या ये है।
तो यहाँ पे थोड़ा अगर डिस्टर्ब होगा तो सॉरी फॉर that. And यहाँ पे देखिए ये ड्रोन टेक्नोलॉजी का एग्रीकल्चर में यूज ये दिया हुआ है, तो ये हम लोग पॉइंट आप लोग चाहिएगा तो इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग आगे देखते हैं फ्रेंड्स कि क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पे, क्या-क्या ये इसका मतलब कि पाल कला में आपको क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो आप देखिएगा सबसे पहला स्कल्पचर या मूर्ति कला जिसको बोला जाता है, इसको जो है तीन पार्ट में ये किया जाता है कि ये क्या-क्या है। तो सबसे पहला एक है ब्रॉन्ज। ब्रॉन्ज ये आप लोग जानते ही होंगे ब्रॉन्ज किसको बोलते हैं, तो इसमें जिंक नहीं होता है क्या, कमेंट बताइए जल्दी से। और एक होता है ब्रास, तो उसमें कौन कौन सा मिक्सचर बना होता है, प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। एक ब्रॉन्ज स्कल्पचर होता है, एक स्टोन स्कल्पचर ये, और एक होता है टेराकोटा, जो कि मैंने शुरू में ही ये लिख दिया था अलग करके, तो वो टेराकोटा इसी में आएगा। तीन चीज़ें इसमें होती हैं स्कल्पचर में। और ये अगर आर्किटेक्चर में आप लोग देखिएगा फ्रेंड्स, तो ये मैं अभी आपको एक ब्रॉड आइडिया दे देता हूँ क्या क्या हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें होता है महाविहार, और एक होता है स्तूपा, स्तूपा, और ये आप लोगों ने आई थिंक मौर्य कला में भी हम लोग डिस्कस किए थे, स्तूपा का फिगर भी मैंने पूरा आपको अच्छे से दिखाया था। और यहाँ पे देख सकते हैं तो चैत्य है एक, और एक देखिएगा तो इसमें टेम्पल भी आ जाएगा, टेम्पल आर्किटेक्चर जो होता है। तो ये सारे पॉइंट इसमें आएंगे। और अगर पेंटिंग में देखा जाए तो दो तरह का पेंटिंग है, एक देखा जाए तो आपको वॉल पेंटिंग देखने को मिलेगा, और एक आपको ये कौन सा वॉल पेंटिंग देखने को मिलेगा, और एक मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग मिलेगा देखने को। तो वॉल पेंटिंग जिसको भित्ति चित्रकला कहा जाता है, और मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग जिसको कि आप लोग क्या बोलते हैं, इसके पाम लीफ पे, मतलब छोटे-छोटे चीज़ों पे इसको पेंटिंग किया जाता था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और यहाँ पे टेराकोटा ये उसी में आ जाएगा, ये आपको स्कल्पचर वाले में, तो इस पॉइंट को अलग नहीं लिखना है, तीन कैटेगरी में आपको करके ये लिखना है। फिर कंक्लूजन देखेंगे हम लोग, थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी देखेंगे कि क्या क्या चीज़ का क्रिटिसिज्म था। तो ये सारे पॉइंट हम लोग कवर करने वाले हैं। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. और देखिए ये स्कल्पचर मूर्ति कला में हम लोग देखते हैं तो सबसे पहला ब्रोंज में आइएगा अगर, तो ब्रोंज में अगर देखते हैं फ्रेंड्स तो ये क्या चीज़ है कि ब्रोंज आप लोग अगर जानते हैं कि ब्रॉन्ज के बारे में, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला चीज़ है कि इसमें बहुत ज़्यादा ऑर्नामेंट किया जाता था, मतलब कि सजावट के लिए ये बहुत ज़्यादा ये किया जाता था ब्रॉन्ज को। और ब्रॉन्ज में अगर चाहिएगा तो आप देख सकते हैं कि मोल्ड प्रोसेस एक होता था, जिसमें कि किसी ये मतलब कि इसमें रख दिया जाता था ये एक शेप में, उसके अंदर उसको, और जब ये हो गया तो उसको मोम को पिघला कर ये अलग कर लिया। लोस्ट वैक्स टेक्निक भी आप लोग सुने होंगे, तो यही सब चीज़ इसमें आकर ये काम कर रहा था इसमें। और धीमन और बिटपाल का नाम जरूर आप लोग याद करेंगे, धीमन एंड बिटपाल, ये आप लोग इस कल्चर में, ये मूर्तिकला वाले में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। धीमन धरपाल के समय में थे, बिटपाल आपको देवपाल के समय में थे। ये पॉइंट आप चाहिए तो नोट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं ये ब्रॉन्ज में जो ये स्कल्पचर बना, ये बुद्धिज्म से भी रिलेटेड चीज़ें मिली, बुद्धिस्ट से भी रिलेटेड मिली, हिंदू से भी कुछ रिलेटेड ये आपको देख सकते हैं, ये विष्णु वाला चीज़ें देखने को मिला था। तो यहाँ पे बौद्ध और हिंदू, ये विष्णु और भी एक्सेट्रा चीज़ें मिली थी। और कहाँ कहाँ पे ये फाइंड मिला ये ब्रॉन्ज का फ्रेंड्स, तो ब्रॉन्ज का आप अगर देखना चाहिएगा तो
ब्रॉन्ज का, तो ये मिला था आपको ये कुकरिहार, कुकरिहार आपको कहाँ पे है, गया में है। तो ये कुकरिहार गया में इसका मतलब कि साक्ष्य देखने को मिला है। और आप देखना चाहिएगा तो नालंदा सुल्तानगंज यहाँ पे भी इसको देखने को मिला गया, मिला है। और जो ये ऑर्नामेंट तो करते थे, इसको सजाते तो थे, लेकिन पीछे से जो है बिहाइंड से प्लान ये प्लेन रखा जाता था, मतलब कि सादा रखा जाता था। तो ये क्रिटिसिज्म में भी इसका चीज़ बोला जाता है कि आगे आप सजा दिए, पीछे का सजाया नहीं, जो लोग देखना ही रहा है। तो केवल आप आर्टिस्टिक व्यू पे फोकस कर रहे हैं, तो ये सारे पॉइंट आप लोग ब्रॉन्ज वाले ये पॉइंट में डालेंगे। और नेक्स्ट आगे हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, तो स्टोन स्कल्पचर, तो ये पत्थर का जो मूर्तिकला पत्थर से जो बनाते थे, ब्रॉन्ज से तो बना ही लिए और पत्थर से बनाएंगे। तो इसमें क्या होता था, तो सबसे ज़्यादा यूज ब्लैक बसाल्ट स्टोन ये यूज होता था, B B S, B B S Laxman नहीं, B B S black basalt stone, ये मुंगेर और संथाल परगना में ज़्यादा देखने को मिला है दोस्तों, ये आपको ये स्टोन वाला। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और अगर देखा जाए तो आगे हम लोग देखते हैं थोड़ा सा ये टेराकोटा वाला जो पॉइंट है वो हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लोर करने का प्रयास करते हैं दोस्त। टेराकोटा में अगर देखिएगा तो ये क्ले से ज़्यादा बना रहता था टेराकोटा में, और ये म्यूराल पेंटिंग होता था, म्यूराल, और ये आपको पता ही है वॉल पे ज़्यादा पेंटिंग किया जाता है टेराकोटा वाला, तो क्ले से ये किया जाता था। ये विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में अगर देखिएगा, बी यू विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे इसका कुछ ये चीज़ मिल देखने को अभी भी मिलता है। और यहाँ पे वॉल को डेकोरेट करने के लिए मैंने बताया यूज किया जाता है। इसमें फ्लावर्स का थीम था, ये एनिमल्स और ह्यूमंस, ये सभी चीज़ें देखने को मिलता था। और बुद्धा और विष्णु का फिगर देखने को मिला है। तो ये सारे पॉइंट आप लोगों को टेराकोटा फिगर्स में ये मेंशन करने का ये प्रयास करना है और चीज़ों को रिकॉल इसी तरह से करना है। ये अगर ये चीज़ें आपको टेक्निक्स अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा अपना फीडबैक। तो ये पॉइंट लिख लेना है। और यहाँ पे देखिए आर्किटेक्चर को हम लोग लास्ट में देखेंगे, ये आपको थोड़ा सा टॉपिक्स अच्छा है, ये आर्किटेक्चर वाला हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो उसके पहले हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा पेंटिंग का। तो पेंटिंग वाला ये क्या इंपॉर्टेंट है, तो मैंने बताया पेंटिंग आपको दो कैटेगरी में बांटेंगे हम लोग। एक था वॉल पेंटिंग जिसको कि मुराल बोलते हैं आप लोग, म्यूराल, और भित्ति चित्रकला बोलते हैं, और एक है मैन्यूस्क्रिप्ट, ये लघु चित्रकला शायद बोलते हैं इसको, मैन्यूस्क्रिप्ट। देखिए दोस्तों ये माउस से भी मैं इतना अच्छा लिख पा रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। देखिए तो वाल आप लोग के नाम से क्लियर हो, वाल पे बनाने के लिए इसको किया गया था। तो इसमें देखिए ह्यूमन का इमोशन बहुत जुड़ा हुआ था, तो वॉल पेंटिंग में जैसे ह्यूमन से रिलेटेड चित्र बनते थे। और सरायकेला में आपको देखने को मिल जाएगा नालंदा में ये आपको पेंटिंग, और महाविहार चैत्य में भी इसका बहुत ज़्यादा देखने को मिला है ये वाल्स पे, उसको सरायकेला के आपको महाविहार और चैत्य के ये दीवारों पर इसको देखने को मिला है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और आगे देखते हैं दोस्तों कि ये मैन्यूस्क्रिप्ट प्रिंटिंग अब क्या है। तो वॉल पेंटिंग हम लोगों ने कर लिया, ये यहाँ पे एलिफेंट्स, हॉर्सेस और डांसर का भी ये इमेज देखने को मिला है, आप लोग देख सकते हैं। बोधिसत्व का फ्लावर, ज्योमेट्रिकल शेप्स भी कुछ ये पेंटिंग्स में ये आपको म्यूराल वाले वॉल पेंटिंग भित्ति चित्रकला में देखने को मिला है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। मैन्यूस्क्रिप्ट में आते हैं फ्रेंड्स, तो ये मैन्यूस्क्रिप्ट में क्या है, तो देखिए ये मैन्यूस्क्रिप्ट में अगर आइएगा तो ये इसका नाम से ही क्लियर है कि मैन्यूस्क्रिप्ट ये आपको छोटा-छोटा चीज़ पे, ये कॉपर प्लेट पे होता था, पाम्स के लिप्स पे ये आप देख सकते हैं कि पत्तों पे होता था पाम का। तो सिमिलर पैटर्न और साइज का ये फिगर देखने को मिलता है। और यहाँ पे रेड, ब्लू, ब्लैक जो भी बहुत सारा कलर देखने को मिला। डेकोरेशन पर्पज से ज़्यादा यूज होता था। और अगर देखा जाए तो आज के कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में, जहाँ की आपको देख सकते हैं इंग्लैंड वाले में, अष्ट सहस्रिक और प्रज्ञा परमित और जो पंचरक्ष का जो ये फिगर है, चित्र है, वो देखने को अभी भी मिलता है। ये सब पालकला का ही ये मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग है दोस्तों। Around hundred pictures were made upon them depicts the life of Buddha से रिलेटेड बहुत सारा चीज़ें देखने को मिला है। नेचुरलिस्टिक इमेज भी है जो कि प्राकृतिक से रिलेटेड भी ये यहाँ पे मैन्यूस्क्रिप्ट में देखने को मिला है। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स। और आप हम लोग ये आपको डिस्कस करेंगे ये आर्किटेक्चर के बारे में कि आर्किटेक्चर में क्या-क्या डेवलपमेंट होकर आया है, जो आपको मेन ये क्या बोलते हैं इसको आर्किटेक्चर के स्थापत्य कला टेम्पल जो बोलते हैं, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा ये बेसिक्स में कि एक नागर स्टाइल होता है, एक आपको द्रविड़ स्टाइल होता है, एक आपको बेसर स्टाइल होता है, दोनों को हाइब्रिड होता है। तो ये सारे चीज़ ये टेम्पल का एक, एक मतलब टाइप्स है, बट वो हम लोग ये बेसिक्स में नहीं जान लो, हम लोग इस टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं ये मेंस पर्सपेक्टिव से कि चीज़ें आएंगी तो लिखना क्या क्या पॉइंट है। तो यहाँ पे फास्ट रिविजन हो रहा है, तो इस चीज़ को आपको भी रिकॉल करना है। देखिए तो यहाँ पे आर्किटेक्चर के बारे में देखना है दोस्तों, तो सबसे मेन चीज़ है टेम्पल। तो ये बर्न्ट ब्रिक्स का बना होता था, तो बीबी से याद रखिएगा, बर्न्ट ब्रिक्स जो भी जला हुआ जो ईंटा था उसी के थ्रू बनता था। तो ये स्टोन का यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला नहीं है, तो ये भी एक क्रिटिसिज्म है क्योंकि ये पाल की कला जो अभी भी मतलब कि ज़्यादा ये अच्छा से कंजर्व होकर नहीं रह पाया है, तो ये रिलेवेंस खो रहा है। तो इस चीज़ को स्टोन के कंपेरिजन में ब्रिक्स थोड़ा सा कमज़ोर नहीं होते हैं, तो आप देख सकते हैं। तो देखिए डबल स्टोरी बिल्डिंग देखने को मिला है यहाँ पे ये टेम्पल्स में, और महाविहार में ये डबल स्टोरी। तो महाविहार और चैत और स्तूप, तीन चीज़ में इसको कैटेगराइज करिएगा। स्तूपा, तो स्तूपा का फिगर मैंने आई थिंक आप लोगों को बताया था। और ये महाविहार आप लोग जानते ही हैं, विहार और चैत किसके लिए बनाया जाता था, तो चैत क्या पूजा करने के लिए था, तो हाँ, और महाविहार रहने के लिए था, रेसिडेंस पर्पस है। तो ये सारे पॉइंट आप लोगों को मेंशन कराया है। और स्तूपा का फिगर मैंने वहाँ पे आपको दिखाया था, वहाँ पे आप नहीं देखा हो तो जरूर जाकर देखिएगा। ये मौर्य वाले में इस तरह का पूरा दिखाया था मैंने, ये ऊपर छत्रक, फिर हर्मिका, फिर आपको अंडा, ये फिर जो तोरण बनता था वो तोरण, और फिर दर प्रदक्षिणा पद, और ये सारे चीज़ हम लोग कवर किए थे। और पिलर्स का भी यहाँ पे दिखाया गया था। चौरासी हज़ार अशोका ने ये आपको स्तूपा बनवाया था। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और ये मौर्य का हम लोग कवर कर लिए हैं इसी तरह का, ये माइंड मैप के थ्रू आप लोग नहीं देखे हो तो जरूर देखिएगा उस वीडियो को जाकर। चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं आगे कि यहाँ पे स्तूप के बारे में अगर देखिएगा तो इस, इस चौरासी हज़ार में बनाया था, मैंने बता दिया। मंदिर के बारे में हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या ये मंदिर में ये काम हुआ है, तो ये देखिएगा टेम्पल्स में, तो ये आपको एग्जाम्पल में दिख जाएगा विष्णुपाद का मंदिर गया में, और एक गुफा मंदिर है, ये, ये बौद्ध और हिंदू दोनों से रिलेटेड ये मिला है। और कहल, कहल गांव में ये गुफा मंदिर है, ये वहाँ पे ये भी इम्पोर्टेंट है इसी से रिलेटेड। और उदंतपुरी में आप देखना चाहिएगा तो आपको मिलेगा, तो ये गोपालों के द्वारा बनाया गया ये आपको महाविहार, तो ये चीज़ को आपको ये रेक्टिफाई करना है। यहाँ पे महाविहार में अगर देखिएगा तो ये उदंतपुरी में, और ये विक्रमशिला महाविहार आप लोग देखे ही होंगे, विक्रमशिला, ये आपको ये वाला चीज़। और चैत्य का आप लोग भी देख सकते हैं कि वो बनाया जाता था पूजा करने के पर्पस से, ये बौद्ध भिक्षुओं के उद्देश्य के उद्देश्य को लेकर। और ये आप यहाँ पे इतना सारा पॉइंट इसमें लिख सकते हैं चाहिएगा तो। और एजुकेशन सेंटर के रूप में भी ये महाविहार का यूज किया जाता था, ये बहुत सारे लोग पढ़ने भी आते थे, तो ये आप लोग जानते ही होंगे नालंदा महाविहार का आप लोग नाम सुने ही होंगे। तो ये सारे पॉइंट आपको इसमें मेंशन करना है। और कुछ और चीज़ें जैसे मैं बता दूँ आर्किटेक्चर में, तो बंगला रूप आप लोग नाम सुने होंगे, बंगला रूप, बंगला छत, तो ये एक तरह का जो बंगला का स्टाइल था ना, तो वो बहुत ही फेमस हुआ था उस समय, तो ये मिडिवल पीरियड में, तो ये इसको और भी ये मिडिवल पीरियड में जो ये आपको मुगल काल ये सब हुए हैं, दिल्ली सल्तनत, तो वो भी इसको अपनाने का ये प्रयास किए थे। तो आप इसमें फिगर ज़रूर बनाइएगा, ये वाला जो स्तूपा का था तो वो मैंने बता दिया। और अगर चाहिएगा तो यहाँ पे मूर्ति कला में तो मूर्ति मत बनाने लग जाइएगा, फिर टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा। और पेंटिंग वाले में थोड़ा सा अगर चाहिएगा तो कुछ एक नॉर्मल सा एक डायग्राम दिखा सकते हैं, ये स्केच बनाकर चाहिएगा तो। अब देखिए टेराकोटा मैंने बता दिया आप लोगों को, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी फ्लावर ह्यूमन, ये बुद्धा का और ह्यूमन ये इमोशन से जुड़ा होता था, ये सब पॉइंट, और क्ले से बनता था ये चीज़, और वाल्स को डेकोरेट करने के लिए किया जाता था। तो ये सारे पॉइंट हम लोग कवर कर लिए हैं। अब हम लोग बस इसका क्रिटिसिज्म देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो क्या क्रिटिसिज्म है, तो सबसे मेन चीज़ है ये ब्रिक से बना था, स्टोन का नहीं था, तो थोड़ा सा ये लेस स्टेबल रहा। अभी ये बहुत कम, जैसे कि अभी भी जैसे नालंदा का चीज़ अभी देखने को मिलता है, तो पाला का उतना मतलब कि रिमेंस अच्छा से ये एक्सप्लोर करने में भी प्रॉब्लम होता है। और बैक साइड जो एक्सपल्चर था उसको प्लेन रखा गया था, उसको डेकोरेट नहीं किया गया था। ये एक तरह का क्रिटिसिज्म है कि आप केवल आर्टिस्टिक व्यू के लिए कर रहे हैं क्या, तो आगे जो लोग देख रहे हैं उसको केवल आप सजा रहे हैं, पीछे वाले को सजा नहीं रहे हैं पार्ट को। तो ये पॉइंट। और रियल ब्यूटी इसमें हिडन था क्योंकि इस पर आर्टिफिशियल ब्यूटी पे जो आर्टिफिस्टिक पे ज़्यादा ध्यान दिया गया था। तो इस चीज़ को आप लोग देख सकते हैं कि ये आपको थोड़ा सा मानवीकरण पे ज़्यादा ये फोकस था, और रिलीजियस पर्पस को लेकर ये थोड़ा सा ज़्यादा ये बौद्ध और हिंदू को लेकर ये थोड़ा सा मतलब कि झुका हुआ था। और कॉमन लाइफ स्टाइल इसमें बहुत ज़्यादा मिसिंग था, और ये ज़्यादा धार्मिक प्रवृत्ति पे फोकस था। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग ये देखिए, मैं ये क्रिटिसिज्म आएगा तो मैं ये पॉइंट बताऊँ, आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करके और भी एक्सटेंड करके लिखने का प्रयास करिएगा ताकि आपका आंसर दूसरे से अलग हो। और जहाँ पे भी मैप या फिगर बनाने का जरूरत हो वहाँ दिखा दीजिएगा। कंक्लूजन में क्या लिखिएगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा कि जो भी टाइट स्ट्रगल चला उसके बावजूद भी ये जो भी आपके पाला रूलर थे वो लोग जो है आपको इसको इंपॉर्टेंस दिए और इसको कंजर्व करने का प्रयास किया, इतना डेवलप किए हैं। तो ये सारे पॉइंट, और ये एक तरह का बहुत ही मतलब कि अभी भी इसको ये रिवाइव करने का ज़रूरत है पाल कला को, जैसे कि आपको नालंदा ये आपको मौर्य का ये कला है Madhubani Painting को जैसे हम लोग रिवाइव कर रहे हैं, इसको इंटरनेशनल ये चीज़ों पे पहचान दिलाने का भी ज़रूरत है। और हम लोग अपना ये कंजर्व करें जो भी आर्ट एंड आर्किटेक्चर है, बस यही हम लोग का ये रहेगा। एंड इस वीडियो में इतना ही करेंगे और एक बार रिकैप कर लेते हैं क्या देखे हम लोगों ने। पाल कला का इंट्रो देख लिया कि ये कैसे कैसे गोपाल पाल कला और त्रिपक्षीय संघर्ष ये चल रहा था, ये आपको गोल ये गुर्जर प्रतिहार पाल राष्ट्रकूट तीनों में। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि क्या क्या ये आर्ट में ये आपको इंट्रो लिखना है और क्या टाइप्स है, तो ये स्कल्पचर, मूर्तिकला, आर्किटेक्चर, स्थापत्य कला, पेंटिंग, चित्रकला, ये सब आपको लिखना था। और यहाँ पे सभी के बीच में हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया है कौन कौन कहाँ पे मंदिर है, क्या क्या एग्जाम्पल है और किस किस में क्या पॉइंट है और कहाँ पे फिगर बनाने का जरूरत है वो देख लें हम लोगों ने। पेंटिंग में wall wall painting, manuscript painting दोनों देखा हम लोगों ने। टेराकोटा के बारे में भी देख लिया जो क्ले से बनता था, उसका क्रिटिसिज्म भी देख लिया कि ये मतलब कि पत्थर का नहीं ईंट का बना होता था और ये बैक साइड का अच्छे से नहीं बनाते थे, प्लेन रखते थे और इसमें जो ज़्यादा आर्टिफिशियल चीज़ें हैं ये रियल ब्यूटी को फोकस नहीं करता है, रिलीजियस पे ज़्यादा ध्यान देता था। और कंक्लूजन हम लोग कर लिए हैं कि इसको और भी पहचान दिलाने का ज़रूरत है, कंजर्व करने का ज़रूरत है। तो ये सब पॉइंट, ये चीज़ आपको मेंशन करना है। मौर्य कला का जाकर देखिएगा वीडियो। एंड हम लोग यहाँ पे और भी जो बहुत सारे टॉपिक डाल दिए हैं, आप लोग नहीं देखा हो तो जरूर जाकर देखिएगा। सुपर कंप्यूटिंग ये आपको साइंस एंड टेक से मिल डाला गया है। ऑर्गेनिक फार्मिंग, इंडियन इकोनॉमी ये करंट अफेयर का टॉपिक है उसको भी डाल दिया गया। और यूसीसी इंडियन पॉलिटी का करंट अफेयर्स है। तो हम लोग हर एक टॉपिक्स का जो भी ये G S one G S two का जितना भी टॉपिक्स है सभी पे हम लोग करंट अफेयर और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं और स्टेटिस को कवर कर ही रहेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही कहेंगे, आप लोग चैनल को जरूर विजिट करें और होलिस्टिक यहाँ पे आपको सभी चीज़ें मिलेंगी। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned with us, bye bye दोस्तों।
हेलो माय डियर फ्रेंड्स, देखिए इस वीडियो में हम लोग Madhubani Painting को डिस्कस करेंगे। देखिए हम लोग आपको ऑलरेडी Patna Qalam, मौर्य कला और आपको पाल कला डिस्कस कर चुके हैं, उसी सीरीज में ये चौथा नंबर पे है। और देखिए इसमें Madhubani Painting जो है आपको मतलब कि बिहार से रिलेटेड है और ये मिथिला पेंटिंग बोला जाता है। मिथिला जो रीजन है वहाँ पे इसको प्रैक्टिस किया जाता है। ज़्यादातर ये वीमेन लोग जो है उनके द्वारा ये प्रैक्टिस किया जाता है, आगे मिलेगा भी। जो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट है, जो सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट है, मुजफ्फरपुर है, दरभंगा है, सहरसा है, मधेपुरा, सुपौल, ये बिहार का अगर मान लीजिए आप मैप अगर देखिएगा ना तो इधर वाला जितना भी इलाका है आपको देखिए यहाँ पे मधुबनी हो जाएगा, पूर्वी चंपारण के आसपास में, पश्चिमी चंपारण के आसपास में। फिर उसके बाद आपको सीतामढ़ी इधर है, सीतामढ़ी के बाद Madhubani है, फिर आपको सुपौल इधर है, ठीक है, उसी के आसपास दरभंगा इधर है, फिर मुजफ्फरपुर इधर है। उस तरह से ये सारा चीज़ इधर वाला इलाका में मैप बनाने का प्रयास कर दीजिएगा। इंटू देखकर नेपाल के आसपास में भी किया जाता है। और वीमेन के द्वारा पहले डोमिनेट किया जाता था, अब थोड़ा मेल पेंटर भी आ गए हैं। अगर कुछ पेंटर का नाम याद हो तो कमेंट बताइएगा, ये आगे हम लोग देखेंगे भी। और Madhubani Painting का अगर बैकग्राउंड में देखिएगा ना, तो ये जो सीता जी का जो राम जी से शादी हो रहा था, वहाँ के वहाँ से ट्रेस किया जाता है इसको। और जनक की पुत्री थी महाराजा, तो वो अपने जो जनकपुर के पूरा एरिया में जो सीतामढ़ी है या जहाँ से भी है जनकपुर, तो वहाँ पे पूरा वाल्स भी इन्होंने पेंटिंग बनवा दिया था। तो कलरफुल पेंटिंग यहीं जाके Madhubani Painting मधुला पेंटिंग के नाम से जाना गया। अर्थक्वेक सर्वे जो हुआ उन्नीस सौ चौंतीस में, जो अर्थक्वेक आया था बहुत बड़ा भूकंप, तो ब्रिटिश ऑफिशियल को ये Madhubani Painting के एक फोक आर्ट के बारे में पता चला, ठीक है, उस पर रिसर्च हुआ, तो ये इसको बाद में रिवाइव किया गया है। स्टेट गवर्नमेंट ने 1969 में यहाँ पे कुछ रिपोर्ट करके सीता देवी के द्वारा इसमें बहुत ज़्यादा रिपोर्ट किया गया है इसको और ज़्यादा रिवाइव करने में। कैनवास पे पेंट किया जाता है, पेपर पे और क्लॉथ पे भी, ये ध्यान रखिएगा, कैनवास पेपर एंड क्लॉथ्स। ये इस तरह का पेंटिंग होता है, ये देख लीजिए। ये सब आप लोग बिहार से होंगे तो जो ट्रेन होता है वहाँ पे देखे होंगे या स्टेशन पे ये सब, या मिथिला क्षेत्र के होंगे तो आपको आइडिया होगा ही। ये सब तो पहाड़ी पेंटिंग से भी थोड़ा थोड़ा रिलेट कर पा रहे होंगे। देखिए Madhubani Painting को अगर डिफाइन करना होगा ना, दो तरह का है, फ्लो चार्ट इस तरह से बना दीजिएगा Madhubani Painting लिखकर। इधर से है वॉल पेंटिंग, एक है अरिपन पेंटिंग, फिर उसके अंदर में भी है वॉल पेंटिंग में ये गोसनी का पेंटिंग और फिर कोहबर का पेंटिंग। कोहबर वाला I think कि आप लोग जानते होंगे शादी वादी का जोड़ा लोग के लिए होता है। और यहाँ पे जो आपको अरिपन पेंटिंग है वो आपको देखने को मिलेगा, रंगोली जो बनाया जाता है ना, ये इस तरह का देखिए, इस तरह का जो बनता है तो वो होगा। देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं आप जो गोसनी का पेंटिंग है, गोसनी गोसानी जो इसको बोलिए, तो ये रूम में ज़्यादातर इसको बनाया जाता है और जो है जहाँ पे रिलीजियस एक्टिविटीज़ परफॉर्म किया जाता है, ठीक है, मतलब कि धार्मिक तरह का ये एक तरह का पेंटिंग है। देवी देवताओं जैसे कि दुर्गा माता, सीताराम, राधा कृष्ण, शिव पार्वती, विष्णु लक्ष्मी, इनका पेंटिंग दीवार पे बनाया जाता है, ठीक है। और इसमें देखिए तो ब्राह्मण लोगों का और कायस्थ लोगों का जो फैमिली है उनका इम्पोर्टेंट योगदान रहा है इस पेंटिंग को, मतलब कि और ज़्यादा इन्हेंस करने में। वॉल पेंटिंग का ही टाइप है, मतलब दीवारों पर पेंटिंग। तो एक गोसनी का पेंटिंग और एक कोहबर का पेंटिंग। कोहबर शादी का जो जोड़ा होता है ये वर वधु उसके लिए, ऐसा रूम जो कि वेडेड कपल के लिए होता है न्यूली, तो उसके कोहबर का जो रूम होता है उसको सजाया जाता है। सेंसस देखिए, सेंसस पेंटिंग से इसमें थोड़ा सा इरोटिक भी होता है जहाँ तक मुझे पता है। कामदेव का फिगर इसमें बनाया जाता है रति जी का, और यक्षिणी, यक्ष मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन का भी बनाया जाता है। तो ये थोड़ा सा आप समझ सकते हैं ये इरोटिक पेंटिंग सेक्सुअल टाइप से समझ सकते हैं। और इसमें पेड़ का पत्ता, ट्रीज, फ्लावर, एनिमल्स, ह्यूमन और बर्ड्स, इन सब के बैकग्राउंड में पिक्चर भी दिखाया जाता है। तो वॉल पेंटिंग में दो हो गया, एक गोशनी का पेंटिंग और एक कोबर का पेंटिंग। अब आता है हम लोग का रंगोली या अरिपन का पेंटिंग। तो ये Madhubani कला का दूसरा टाइप है। जिससे रंगोली बनाते हैं ना, उसी पे मतलब कि आंगन में जैसे बनाया जाता है गेट के बाहर में उस तरह से। तो ये आपको जो राइस होता है, चावल, उसको मिक्स किया जाता है वाटर के साथ। चावल को पानी में मिला दीजिए और कलर उसमें यूज किया जाता है। तो ये पांच टाइप्स का बेसिकली होता है। ये आप टाइप याद करने का प्रयास करिएगा, मेंस में आएगा तो लिखने का प्रयास करिएगा। देखिए इसको आप मतलब कि लॉन्ग आंसर ही तैयार करिएगा, अगर लॉन्ग में आया तो लिख दीजिएगा, शॉर्ट तो उसमें से कुछ चीज़ को गायब कर दीजिएगा, अनइम्पोर्टेंट हो जाएगा। देखिए एक वेजिटेशन को दिखाया जाता है जिसमें ट्री, फ्लावर, फ्रूट, और एक होता है कि एनिमल को दिखाया जाता है, बर्ड, ह्यूमन बींग। तो एक तरह से मतलब इस पेड़ पौधा एक एनिमल, और दूसरा होता है एक तांत्रिक तरह का होता है जिसमें कि मैजिक जादू वगैरह दिखाया जाता है, जादू टोना, और एक में भगवान का, गॉड गॉडेस का, और एक में दिखाया जाता है जिससे स्वास्तिक का फिगर आप लोग देखे होंगे, अर्थ लैंप वगैरह। तो ये सारा चीज़ ये होता है। तो ये वाला है आपको अरिपन रंगोली। अब इसमें देखिएगा तो मतलब कि बहुत सारा ओकेजन पर किया जाता है, जैसे कि तुलसी पूजन पे अनमैरिड गर्ल्स है वो बनाती है ये सब। ज्योमेट्रिक फिगर ट्रायंगल बनाया जाता है, ये बनाया जाता है, ठीक है। मैरिज ओकेजन पे भी बनाया जाता है ये सब। तो फिंगर का इसमें यूज किया जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब ये आपके हाथ की जो उंगली है उसी से, और बम्बू का ब्रश यूज किया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई अलग सा स्पेशल आप ब्रश लेकर आ रहे हैं, नहीं, तो बांस का जो ब्रश जैसे लोग मुँह धोते हैं उसी तरह से इसका ब्रश बनाया जाता है, और इसका जो आपको हाथ के उंगली से यूज करके बनाया जाता है। अभी का मॉडर्न मतलब कि पेंट का अगर देखा जाए तो ब्रश अब यूज हो रहा है। देखिए Madhubani Painting के बारे में अगर देखना चाहिएगा तो इसके बैकग्राउंड में चलते हैं, ठीक है। तो पेड़ मैंने बताया, फ्लावर बताया, फ्रूट, एनिमल, ह्यूमन इमेज, सभी को पेंट किया जाता है और पेंटिंग बनाया जाता है और रिप्रेजेंटेशन पर्पज से ही किया जाता है ओनली। जैसे बर्ड को अगर पेंटिंग किया गया तो वो केवल बर्ड के सिंबल से दिखाया जाता है, उसके फिजिकल ब्यूटी पे ध्यान नहीं जाता है, मतलब कि ऐसा नहीं कि एकदम सेम जिस तरह के है उसी तरह का। इसमें है कि मतलब कि उसके वर्क, उसका क्वालिटी और उसका फिलोसफिकल एस्पेक्ट को कवर किया जाता है। मतलब थोड़ा सा ये फिगर पेंट अच्छा से पेंटिंग नहीं हो कोई बात नहीं, लेकिन वो प्रदर्शित हो जाए उसके लिए ये दिखाया जाता है, प्रेजेंट रिप्रेजेंट हो जाए। Madhubani Painting के बारे में थीम जैसे कि कजली स्याही हम लोगों ने Patna Qalam में देखा था, उस तरह से इसमें देखिए, जैसे नेचुरल कलर कलर वगैरह यूज हम लोगों ने किया था ये Patna Qalam वाले में।
तो ये सारा चीज़ है। अब देखिए Madhubani Painting का थीम्स अगर है तो the themes of this paintings are chiefly nature and mythological event. It revolves around Hindu deities like Krishna, Shiva, Lakshmi, Durga, Ram, Saraswati. तो इन लोगों का इसमें दिखाया जाता है थोड़ा सा माइथोलॉजिकल, मतलब समझ रहे हैं ना, कहानी वहानी जो मान्यता है उस पर थोड़ा सा भगवान लोग से रिलेटेड। और ये सन मून जो कुछ प्लांट है जिसको कि जैसे बरगद हो गया, ये सब पूजा होता है, तो सबको भी यहाँ पे बेस मतलब कि उसको किया जाता है। और इसमें कोर्ट सीन को भी, सोशल इवेंट को भी दिखाया जाता है। और अगर कुछ मान लीजिए स्पेस छूट गया तो उसको फिल किया जाता है, पहले मेन सेंट्रल वाला चीज़ को बना लिया जाता है, फिर साइड में जो है उसको फिल कर दिया जाता है। रंगोली देखा होंगे ना, उस तरह से आप रिलेट कर पा रहे होंगे। देखिए किस तरह का कलर इसमें यूज होता था, तो हम लोगों ने देखा था नेचुरल कलर Patna Qalam में था, और आप लोग उसमें देखे होंगे मौर्या वाला में, तो उसमें पेंटिंग का ज़्यादा नहीं है, उसमें तो पिलर वगैरह मतलब कि जो आर्किटेक्चर है वो ज़्यादा उसमें है, तो वो है पॉटरी वगैरह उसमें देखे थे हम लोग। पाला का आप लोग बताइए कि पाला में किस तरह से पेंटिंग वगैरह होता था। इसमें हम लोग थोड़ा सा आर्किटेक्चर टेम्पल वगैरह भी देखे थे। देखिए तो इसमें क्या है कि जैसे कि black, green, yellow, red, orange and violet, इसमें भी उस तरह का था Patna Qalam में उसी तरह से, लेकिन अभी के समय में थोड़ा सा कुछ और भी यूज होता है। सिंथेटिक कलर जो आपका नेचुरल नहीं आर्टिफिशियल है उसको भी यूज किया जाता है। देखिए यहाँ पे नेचुरल रिसोर्स इसमें भी ऑब्टेन किया जाता है, जैसे कि ब्लैक कलर आपको निकालना हो तो कजल, उसी तरह से उसमें कजल से ही था, और काऊ के डंग से भी, गोबर से भी निकाला जाता है। येलो कलर जैसे कि मिल्क से निकल सकता है या प्लम का जो ट्री है उससे भी लाइम के साथ मिक्स करके। रेड कलर कुसुम से, इतना ज़्यादा डिटेल है, दो तीन एग्जाम्पल जरूर याद कर लीजिएगा तो उससे काम हो जाएगा। राइस पाउडर से व्हाइट कलर, चावल से हम लोगों ने बताया रंगोली बनता है, और इंडिगो से ब्लू कलर। तो इस तरह से मेकिंग Madhubani Painting बनाने के लिए जैसे ब्रश जो यूज होता है वो आपको कॉटन से बना रहता है और बम्बू स्टिक से भी यूज होता है। तो no shading in the application of colour, इसमें शेडिंग नहीं होता, उसमें शेडिंग हो रहा था Patna Qalam में। Double line is drawn for outline, इसमें देखिए आउटलाइन ड्रॉ किया जाता है, उसमें डायरेक्टली बनाया जाता था, और डबल कलर डबल लाइन बनाया जाता है, और गैप को फिर फिल कर दिया जाता है मिनिएचर लाइन से, छोटा छोटा लाइन से। देखिए यहाँ पे अगर देखिएगा तो कुछ अभी कंक्लूजन से पहले प्रिंट में कुछ रिलेट करके जरूर लिखिएगा आप लोग, तभी कुछ और अच्छा स्कोर मिल पाएगा आप लोगों को। तो इसमें देखिए कुछ कुछ पेंटर हैं, जैसे कि गोदावरी दत्ता, इनको 2009 में पद्म श्री भी मिल चुका है, तो इसको भी याद रखिएगा, ये सब प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए Madhubani Painting के पहले किसको मिले इस तरह से। सीता देवी ऊपर हम लोग देखा था, सीता नाम से भी याद कर सकते हैं। गंगा देवी भी है, गोदावरी दत्ता तो बोली दिया गया, बुआ बउआ देवी जो भी है, जगदम्बा देवी है, लाल कर्ण है, सत्यनारायण। देखिए ले, मेल का, लेडीज का तो बहुत नाम है, मेल का भी याद रखिएगा, भारती दयाल, कौशल्या देवी भी है। तो इन लोग का नाम जैसे देखिए इसमें हम लोगों ने बताया था आपको।
ये जैसे कि पेंटर के बारे में लिखने के लिए बताया था ना, फिगर जरूर बनाइएगा आप लोग, मैप जैसे कि इस तरह का चार तीन चार नाम है तो इस तरह से करके लिख दीजिएगा। जैसे कि संथाल वगैरह का हम लोग ये लिखे हैं, आरटीआई नहीं देखो तो देख लीजिएगा। हिस्ट्री में जो ये सब पोर्शन है, ये फ्रीडम स्ट्रगल, ये सब आप लोग अपने से करने का प्रयास करिएगा। हम लोग के पास टाइम बचेगा तो कराएंगे, करंट हम लोगों ने करा दिया है बहुत सारा, और आप लोग अपने से करिए। और Art & Culture करा दिया हम लोगों ने, और ये हिस्ट्री कर लीजिएगा आप लोग, पेपर टू का टाइम बचा तो हम लोग कराने का प्रयास करेंगे। इससे भी आप लोग अपने से करें, ऑप्शनल भी जो जिनका है। चलिए तो यहाँ पे है मैक्सिमम पॉपुलैरिटी इसको मिल रहा है। देखिए अगर देखा जाए तो Patna Qalam, Pala Art और आपको मौर्या, ये तीनों, और यहाँ पे अगर देख लीजिए Madhubani, तो सबसे ज़्यादा Madhubani को ही यहाँ पे बढ़ावा दिया जा रहा है। किसका योगदान है आप लोग बताइए इसमें। गौरा देवी, ये सब का नाम याद रखिएगा आप लोग जरूर, गंगा देवी, गोदावरी देवी, ये सब। बहुत सारा एग्जीबिशन जो है ना ये हुआ है, ठीक है। जैसे कि मतलब कि आपको जैसे कि ये देखिए जापान में हुआ था तो उसमें शशिकला देवी का जो पेंटिंग है उसको एग्जीबिशन में दिखाया गया था। इनका नाम यूज करके आप लोग लिख सकते हैं। और Madhubani Painting का एक म्यूजियम है कंस्ट्रक्ट किया गया है, कहाँ पे, जापान के तोकामाची सिटी, तो इसको भी याद रखिएगा। तोकामाची सिटी में जापान में Madhubani Painting का एक म्यूजियम बनाया गया है। इंडिया में भी बनाया गया है इसका, not even constructed in India, India में इस तरह का नहीं बनाया गया जिस तरह का यहाँ पे बनाया गया। तो जापान देखिए इतना अच्छा इसको लगा है, तो ये चीज़ है। ट्रेन वगैरह पे तो आप लोग देखते ही होंगे। पद्मश्री 2019 में किसको मिला है, ये शायद 2019 होगा, एक बार ये चेक जरूर करिएगा आप लोग। गोदावरी देवी लेटेस्ट होगा। और यहाँ पे अगर देखिएगा तो कहाँ कहाँ पे इसका सेंटर है, तो Madhubani में है, शिमारी में है, लहरिया सराय रांची, तो यह लहरिया सराय दरभंगा वाला इलाका जो है ना वहाँ पे है। रांची झारखंड में भी चला गया है, तो ये ध्यान रखिएगा। देखिए अभी जेपीएससी का एलेवेंथ आ रहा है फॉर्म, अगर कोई तैयारी कर रहे हो तो देख सकते हैं वो लोग भी, जैसे बीपीएससी उस तरह जेपीएससी है। अब देखिए Madhubani Painting का जो हिस्ट्री है उसको सीता जी के मैरिज से लिया जाता है, बता ही दिया, लेकिन मैक्सिमम पॉपुलैरिटी पॉपुलैरिटी अभी के समय में इसको मिला है। और फोक आर्ट में अगर देखा जाए तो जो लोक कला है Madhubani Painting को बहुत ज़्यादा मतलब कि इसमें डेली लाइफ फेस्टिवल को भी दिखाया गया है। बिहार और नेपाल में इसका ज़्यादा वर्चस्व है और बहुत भी इसका डिमांड है। क्लॉथ साड़ी पे जो इसका बनाया जाता है ना, तो उसको देखिए इसी तरह से ये मतलब कि Patna Qalam को भी थोड़ा सा बढ़ावा देना चाहिए, उसका भी पेंटिंग का अपना अच्छा इतिहास रहा है। तो Madhubani Painting को ये कंक्लूजन लिखिएगा, प्रमोट करने के लिए रेलवे गवर्नमेंट और बिहार ने दोनों मिलकर ये संपर्क क्रांति में एक्सप्रेस में Madhubani Painting को दिखाया था। बहुत सारा पेंटिंग किया जाता है अभी बिहार में भी, आप लोग देखेंगे स्टेशन वगैरह पे भी। तो इंडिया रेलवे Madhubani Painting को ये सब रेलवे स्टेशन पे भी किया गया है, Madhubani रेलवे स्टेशन में। तो ये सारा चीज़ रहा हम लोग का। तो ये आपका Art & Culture वाला में हो गया, जितना कि यहाँ पे करने का हम लोग प्रयास किए थे। Patna Qalam हो गया, या आर टी से हम लोगों ने करा दिया अपना कॉपी से। मौर्य कला हम लोगों ने शॉर्ट नोट से और आपका जो सिक्सटी सेवन का हम लोगों ने लिखा है कॉपी उसको भी आप लोगों को सामने रख दिया था ताकि आपको फिगर वगैरह किस तरह से एट ए टाइम आप लोग बना सकते हैं अच्छा फिगर, तो वो भी आप देख सकते हैं इतना अच्छा फिगर एग्जाम में ही बनाया गया। टाइम तो लगता है लेकिन ये इंप्रेशन भी अच्छा रहता है। सिक्सटी एट का क्वेश्चन आप लोग जरूर देख लीजिएगा और कटअप में नाइनटी एट्टी प्लस आ रहा हो तो आप लोग इंटरव्यू मेंस का तैयारी करिए। तो यही चीज़ रहा। और उसके बाद पाल कला का भी हम लोगों ने शॉर्ट नोट से डिस्कस कर दिया। आप लोग इसका नोट्स जरूर कहीं से बनाने का प्रयास करिएगा। जैसे बहुत सारा मार्केट में आता है आस्था का फ्रॉम I S perfection I S, या आप लोग किसी बुक से पढ़े हो के बी सी नैनो या आप जो भी है क्राउन वगैरह, तो वहाँ से जरूर करिएगा इसको। तो एक बार जब आपका ये नोट्स बन जाएगा ना तो आपका काम मतलब मैक्सिमम चीज़ हो जाएगा। अब जैसे कि मान लीजिए हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं ये हिस्ट्री वाले में, तो हिस्ट्री वाले में जैसे कि गांधी जी को तैयार कर लिएगा, टैगोर जी को, जवाहरलाल नेहरू को, ये एक क्वेश्चन आता ही आता है उनके थिंकर से रिलेटेड। और आपको जैसे कि फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हो गया, चंपारण सत्याग्रह हो गया, आपको सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो गया, सविनय अवज्ञा आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट हो गया, ये सारे चीज़ को आपको तैयार करना है, ठीक है। जितना भी आंदोलन हुआ है, बिहार का योगदान और सब, और आपको जैसे इंडिगो रिवोल्ट ये सब छोटा छोटा भी तैयार करना है इंडिया लेवल पे, बिरसा मुंडा हो गया या मान लीजिए संथाल हो गया, ये सब, ठीक है। थोड़ा सा Art & Culture में आप लोग ये मंदिर वगैरह भी करने का प्रयास करिएगा। हम लोग ये जो लॉन्ग में पूछा जाएगा उसको हम लोगों ने कराने का प्रयास किया है। टेक्निकल एजुकेशन वाला टॉपिक्स ये सब कर लीजिएगा, ठीक है। टेम्पल वगैरह ये करने का प्रयास करिएगा। और जैसे कि कांग्रेस से रिलेटेड हो गया आपको कुछ कुछ चीज़ें यूपीएससी से निकालिएगा ना, गवर्नमेंट ऑफ 1935 एक्ट हो गया, उस कुछ गवर्नर के बारे में भी कर लीजिएगा जैसे यूपीएससी में आता है, तो हो सके कभी इस तरह का भी पूछ लिया, रिवोल्ट वोल्ट तो पूछ ही लिया है, और कुछ आपको मंदिर वगैरह से हो ही गया क्वेश्चन। ये देखिए केव के बारे में पूछ चुका है और यहाँ पे टेम्पल के बारे में पूछ चुका है, तो आपको पेंटिंग के बारे में इंडिया का कुछ और जैसे कि होता है उसको भी थोड़ा सा आप लोग देख लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग स्कल्पचर के बारे में देख लीजिएगा, जैसे हो सकता है जैसे टेम्पल के बारे में पूछा तो स्कल्पचर के बारे में पूछ लेगा, तो किस तरह का मूर्ति कला चल रहा था, तो वो आपको अजंता हो गया, एलोरा हो गया, जो भी है सारा चीज़ को आपको इंक्लूड करके दिखाना पड़ेगा, बौद्ध जैनिज्म, हिंदुइज्म, ठीक है। तो ये करिएगा तो आपका सारा चीज़ें निकल के आएगी। देखिए ये लॉन्ग में तो ज़्यादा ऑप्शन, दो ऑप्शन मिल जाता है आपको तो हो जाता है। एक मान लीजिए रविन्द्रनाथ टैगोर का आइडिया तैयार किए या मान लीजिए टेम्पल वाला नहीं है तो इसको बना लीजिए, लेकिन ये शॉर्ट में ही आपको ज़्यादा दिक्कत होगा। करेंट में तो आप देखिए जम्बूरी वाला जो क्वेश्चन पूछा था बहुत ज़्यादा अवार्ड वार्ड था, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ जोड़ के लिखना ही था, छोड़ तो नहीं सकते हैं। और इस तरह का कुछ क्वेश्चन है, सोलह पावर जनरेशन, इस तरह शॉर्ट टॉपिक्स तैयार करिएगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट देखिए ये बहुत माइन्यूट क्वेश्चन यूपीएससी में ऐसा पूछा जाता है, तो अब यूपीएससी आप प्री का क्वेश्चन भी देख लिए होंगे सिक्सटी नाइन का, इकोनॉमिक पॉलिटी तो यूपीएससी पैटर्न पर चला गया।
करंट भी आपको एलिमिनेट करने का प्रयास किया है आपको एसपीडी और जो यूटेरिया वगैरह है तो। तो अच्छा क्वेश्चन बनाया जाए तो मेंस को अच्छे से तैयार करिए आप लोग, जैसे कि ये सात नीचे टू ये तो रिपीटेड है तो इसको कर लीजिएगा। ये तो बहुत न्यूज़ में चला था, जैसे हाइड्रोजन मिशन हो गया, उसको तैयार करने का आप लोग प्रयास करिएगा तो तभी जाकर होगा। करंट का हम लोगों ने वीडियो डाल दिया है, नहीं देखो तो जरूर देख लीजिएगा। और हमारे प्रेमो वर्ल्ड सिविल चैनल पे आप लोग को करंट का जो आईआर का टॉपिक्स है, पूरा इंडिया के साथ जितना भी नेबरहुड कंट्री है वो सब डाला हुआ है। और ग्रुपिंग जैसे क्वाड हो गया, आपको इंडिया चाइना हो गया, आपको एशियान हो गया, आई टू टू हो गया, सभी चीज़ डाला हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। थोड़ा सा लेटेस्ट जो डेवलपमेंट चल रहा है उसको आप लोग थोड़ा कर लीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा। सत्रह बी पी सी का आप लोग देखना होगा, स्ट्रेटजी वीडियो तो देख सकते हैं। अड़सठ का जो है ये रिजल्ट आपको अक्टूबर के लास्ट या नवंबर के स्टार्टिंग में आ जाएगा, तो इंटरव्यू नवंबर में होगा। सड़सठ का बाईस तारीख तक फाइनल रिजल्ट आएगा। तो जैसे ही रिजल्ट आएगा हम लोग अपना जो अनइवेलेटेड कॉपी डाले उसके बाद मार्क्स आ जाएगा तो हम लोग अपना कॉपी डालेंगे। कहाँ पे लैक हुआ था वो सब डालेंगे हम लोग। सिविल इंजीनियरिंग में ऑप्शन था, एंथ्रोपोलॉजी किसी का ऑप्शन हो तो जरूर बताइएगा, हम लोग उसके लिए अलग से कुछ करने का प्रयास चालू करने वाले हैं। तो ये चीज़ रहा। अब उसी के हिसाब से जैसे कि मान लीजिए ये रहा, तो आप जी एस मतलब वन में जो स्टेटिक वाला पोर्शन है तो उसका एक ही उपाय है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, जैसे भी ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी करना है कर लीजिए। पीवाई को पूरा अच्छे से लगाइए प्रैक्टिस, यही मिस्टेक हो जाता है तो आपका सिलेक्शन रुक जाता है। इसमें अच्छा नंबर आएगा तो आपका हो जाएगा। हिस्ट्री तो सब लोग कर लेंगे मिला जुला कर, और आपको I R current affair पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना है जो कि हम लोग करा रहे हैं। और पॉलिटी वॉलिटी लक्ष्मीकांत वगैरह पढ़ लीजिएगा आप लोग। इकोनॉमी में भी आप लोग देख लीजिएगा जितना भी करंट का इशू है और बिहार का इकोनॉमिक सर्वे बजट, तो काम हो जाएगा। इसके लिए अलग से अगर टाइम बचा तो हम लोग लाने का प्रयास करेंगे। और आपको साइंस एंड टेक में तो पूरा प्योरली करंट अफेयर होता है, जैसे कि अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चल रहा है, बायोटेक न्यूज़ में चल रहा है, मान लीजिए आपको चंद्रयान है, आदित्य एल वन है, ये सारा टॉपिक्स आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आप लोग जब क्वेश्चन देखिएगा तो उससे ये रिलेट कर पाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आप लोग के साथ। आप लोग कमेंट में फीडबैक बता सकते हैं, और आप लोग मेरे प्रेमा वर्ल्ड सिविल चैनल पर जरूर विजिट करें, आपको वहाँ पे और सारी चीज़ें यूपीएससी के कंटेंट मिलेंगे। यहाँ पे यूपीएससी के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा चीज़ करते हैं, इथिक्स गवर्नेंस ये सब हम लोग नोट से पढ़ाने के यहाँ पे मतलब कि चालू करने वाले हैं। और इस चैनल पे तो आपको घटना चक्र एमसीक्यू वगैरह हर चीज़ का डाला हुआ है, प्री के लिए देख सकते हैं, जैसे कि आपको इकोनॉमी का हो गया, आपको इन्वायरमेंट का हो गया, आपको हिस्ट्री का हो गया, आपको साइंस का भी हम लोगों ने फिजिक्स का डाल दिया है, तो वो सब आप लोग देख सकते हैं। और पॉलिटी ज्योग्राफी का अगर टाइम बचता है तो हम लोग लाने का प्रयास करेंगे। तो ये सारा चीज़ है आप लोग के लिए अपडेट। और अगर आप लोग कुछ और जैसे कि देखना चाहिएगा हमारे इस चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग देख सकते हैं, बिहार से रिलेटेड और भी चीज़ें जैसे इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ देखना हो वो, या मेंस का करंट अफेयर करा दिया गया है। और यहाँ पे अगर जाइएगा आप लोग तो जैसे कि पी टी सिक्स फाइव अगर आएगा तो हम लोग कराएंगे, तो यूपीएससी के लिए अगर कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो इस वीडियो में इतना ही हम लोग रखते हैं। एस पी डी का और इंटरव्यू का यहाँ पे भी डाला हुआ है, आप लोग उसको देख सकते हैं, प्री अगर देना हो तो। All the best, bye bye.